Hello everyone, welcome to electrical engineering MCQs. आज के सेशन में हम लोग 16th of August 2022 को जो ONGC का एग्जामिनेशन हुआ था इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग स्ट्रीम का, उसका हम लोग कंप्लीट पेपर एनालिसिस करने वाले हैं। That means हम लोग इसका डिटेल सॉल्यूशन देखने वाले हैं हर एक क्वेश्चन का। जो आपको 80 क्वेश्चंस पूछे गए थे इस पेपर में, उसका हम लोग वन बाय वन सॉल्यूशन देखने वाले गाइस। और जहाँ जहाँ हमें यूजफुल लगता है वहाँ पे आपको टेबल्स और चार्ट भी मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। आपको मैं एक चीज़ बता दूंगा, ये पेपर कहाँ से पूछा पूछा गया था, ठीक है, जो जो क्वेश्चंस पूछे गए थे ये कौन से कौन से एग्जामिनेशन से इन्होंने लिए थे। और जैसे मैंने आपको काफ़ी बार गाइड करते आ रहा हूँ कि हमें Previous Year के पेपर्स को देखना होगा 2021 के, 2022 के, और उसी में से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आपको यहाँ पे देखने को मिले। और काफ़ी सारे क्वेश्चन हमने जो भी रिसेंटली, अगर आप रेगुलर फॉलोअर हमारे चैनल के, तो आपने इस पेपर को आसानी से क्लियर किया होगा, मैं ऐसे आशा करता हूँ गाइस। और काफ़ी ईजी पेपर हमें ऐसा लगा कि जो रेगुलर स्टूडेंट्स है हमारे, अगर उन्होंने सारे सेशंस भी अगर देख लिए होंगे, ठीक है, जितने तरीके से मैं आपको चीज़ें बताता हूँ वो अगर आपने फॉलो किया होगा तो इस पेपर को क्लियर करना कोई भी बड़ी बात नहीं। तो जो जो इंपॉर्टेंट बात है आपको सारी चीज़ें बताने वाले और आपके जो कट ऑफ के डाउट्स है उसके लिए भी मैं आपको आज के सेशन में कुछ गाइडेंस करने वाला हूँ, किस तरीके से सारी चीज़ें होती है ये सारी चीज़ें हम लोग एक बार देख लेते हैं। सेशन को शुरू करते हैं, बट सेशन को शुरू करने से पहले आपको बताना चाहता एक बात आपको मैं बताना चाहता हूँ गाइस, आपको हमारे दोनों भी एप्लीकेशन Electrical Engineering MCQs और COACHIFY को डाउनलोड करके रखना होगा। Technical as well as non technical के session, important courses, free e books भी हम लोग वहाँ पे अपलोड करते हैं और काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहते हैं आपके आने वाले एग्जामिनेशन के लिए लेके हुए, ठीक है। अगर आप SSC JE, MP sub engineer और यूपीसीएल के एग्जामिनेशन को टारगेट करेंगे तो आपको पता है जनरल नॉलेज काफ़ी बड़ा रोल प्ले करता है आपके एग्जामिनेशन को क्लियर कराने के लिए। और एमपी सब इंजीनियर का नेक्स्ट मंथ में एग्जामिनेशन है और स्पेसिफिकली SSC JE में भी जनरल नॉलेज काफ़ी पूछा जाता है। इसी के लिए हमने कोर्स लॉन्च किया गया फाइव हंड्रेड प्लस MCQs का कोर्स, ठीक है। इसमें टेन सेशंस रहने वाले, कंप्लीटली एक साल का वैलिड रहने वाला है, वैलिडिटी रहने वाला है, और ये आपको मिलेगा हमारे COACHIFY के एप्लीकेशन के ऊपर। अभी भी रिसेंटली जस्ट हमने इसको लॉन्च किया और इसका जो बैच स्टार्ट हो, हो रहा है हमारा ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अगस्त से। That means हमने एक या दो सेशन आपको जल्दी से जल्दी इसके अंदर मिल जाएगा, ठीक है। और according to the time table ये सारी चीज़ें एक महीने के अंदर before your MP sub engineer examination ये आपके क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। इसके लिए हमने इंट्रोडक्टरी ऑफर बापा फिफ्टी इस कूपन कोड का आपको लगा के सिर्फ वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में आप इसको ज्वाइन कर सकते हो एक साल के लिए। Best five hundred plus question important table और चार्ट के साथ में आपको देखने को मिलेंगे। जनरल नॉलेज काफ़ी बड़ा रोल प्ले करता है, ध्यान में रखिएगा, इसको बिल्कुल भी निगलेक्ट नहीं करना है अगर इन तीनों एग्जामिनेशन को अगर आप टारगेट कर रहे होंगे, और बाकी एग्जामिनेशन के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद रहने वाला है, ठीक है। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, COACHIFY के एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। सो बढ़ते हुए हमारे क्वेश्चंस की ओर देखते हैं। हमारा सबसे पहला क्वेश्चन, सबसे पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास में, which is the end point of a power system structure. देखिए गाइस, जो 80 क्वेश्चंस पूछे गए थे, मैंने आपको काफ़ी बार आपको काफ़ी बार बोला है कि आप अगर टेन थाउजेंड प्लस ई बुक लेके बैठते हो, ठीक है, टेन थाउजेंड प्लस क्वेश्चंस की ई बुक लेके बैठते हो, तो वहाँ पे आपको कितने चाहे जितने क्वेश्चंस आप प्रिपेयर कर रहे हो, लेकिन जब तक आपका फंडामेंटल स्ट्रांग नहीं है तब तक आपको एग्जामिनेशन क्लियर करने के लिए, स्पेसिफिकली ट्वेंटी ट्वेंटी टू के पेपर, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के जो आने वाले पेपर्स है उसको क्लियर करने के लिए काफ़ी ज़्यादा दिक्कत जाएंगी। और उसी को ध्यान में रखते हुए आपको मैं बार बार प्रूफ देते आ रहा हूँ कि जो भी रिसेंटली क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं एग्जामिनेशन में, आप देख सकते हो, इसी पेपर को आप एनालाइज कीजिएगा, क्या आपको सेम क्वेश्चन देखने को मिलता है। मैं आपको बताऊंगा कि उसका कॉन्सेप्ट सेम है हालांकि, लेकिन क्वेश्चन का फ्रेमिंग अलग होता है, ठीक है, क्वेश्चन के ऑप्शन अलग होते हैं, इसीलिए आपको आपके फंडामेंटल और आपके थ्योरी कॉन्सेप्ट के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। और जितनी भी आप, जितनी भी बार आप इसको मेरी बातों को इग्नोर करेंगे तो उतना ही आपको तकलीफ जाने वाला है एग्जामिनेशन को क्लियर करने के लिए। और ये इस बात का प्रूफ है गाइज, जिस तरीके से मैंने आपको बताया था कि रिसेंटली भी जो पेपर्स होते वो होता है उसको एनालाइज करना काफ़ी ज़रूरी है करके, काफ़ी एस्पिरेंट्स ने उसको निगलेक्ट किया, काफ़ी एस्पिरेंट ने उसका फ़ायदा भी उठाया और जिन्होंने उसका फ़ायदा उठाया उनका ये ONGC का पेपर काफ़ी अच्छी तरीके से हमें देखने को मिला कि काफ़ी अच्छी तरीके से उन्होंने अटेम्प्ट किया करके। ओके, देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या पूछा था, which is the end point of a power system structure. मैं आपको पावर सिस्टम स्ट्रक्चर हमारा एक ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन वाला कोर्स है उसके अंदर भी पढ़ाया था और हमारे जो रेगुलर सेशन रहते हैं उसके अंदर भी आपको मैं बता चुका हूँ। पावर सिस्टम स्ट्रक्चर के अंदर जनरेशन से लेके हमारे डिस्ट्रीब्यूशन तक, ठीक है, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन तक होता है हमारे पास में कंप्लीट पावर सिस्टम का स्ट्रक्चर। यहाँ पे हमारे पास स्टेप अप होता है, स्टेप डाउन होता है, ठीक है, ट्रांसमिशन होता है, प्राइमरी ट्रांसमिशन, सेकेंडरी ट्रांसमिशन, इस तरीके से। तो जो एंड पॉइंट जो होता है उसको हम लोग कहते हैं सर्विसमैन। सर्विसमैन मतलब क्या, इसके बाद आप आता है आपके घर पे या फिर इंडस्ट्रीज में पावर, ठीक है, इसके बाद आता है आपके घर पे पावर। सर्विसमैन मतलब कौन से कि हमारे पास में थ्री फेज फोर वायर जो सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन होता है, ठीक है, जो आपके घर पे आपके जो पोल्स रहते हैं, ठीक है, यहाँ पे हमारे पास में तीन फेजेस रहते हैं और एक हमारे पास न्यूट्रल रहता है, ठीक है। तो हम लोग कोई भी एक फेज प्लस एक न्यूट्रल हमारे घर पे कनेक्शन करते हैं। इस वायर को हम लोग जो कहते हैं, जो हमारे पास में कनेक्शन लाते हैं घर पे, उसी को हम लोग कहते हैं सर्विस मेन, ठीक है। तो आप यहाँ पे ऑप्शन में ही देख सकते हो, डिस्ट्रीब्यूशन लाइन इसका आंसर नहीं हो सकता गाइस, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन लाइन इसका एंड पॉइंट नहीं, डिस्ट्रीब्यूशन लाइन यहाँ तक आ गए, ठीक है, लेकिन इसके बाद भी हमारे पास में सर्विस मेन का एक एंड पॉइंट आता है, ठीक है। आप देख सकते हो जनरेटिंग स्टेशन इलेवन की वजह से जनरेट होकर हमारे पास में स्टेप अप होता है वोल्टेज, उसके बाद में प्राइमरी ट्रांसमिशन होता है, सेकेंडरी ट्रांसमिशन होता है, फिर प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन और सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन होता है, ठीक है। सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन ऑलवेज हमारा थ्री फेज फोर वायर सिस्टम से होता है, ठीक है, क्योंकि फोर्थ वायर जो रहता है वो वो रहता है हमारे पास में न्यूट्रल, राइट। तो यहाँ पे आप जनरेटिंग स्टेशन तो हो नहीं सकता क्योंकि एंड पॉइंट बोला गया है, ग्रिड सबस्टेशन भी नहीं हो सकता, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शन रह सकते थे कि डिस्ट्रीब्यूशन और सर्विसमैन, लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन के बाद में भी अगर आपने पावर सिस्टम स्ट्रक्चर को अच्छी तरीके से पढ़ के रखा होगा तो आपको पता होगा कि सर्विसमैन हमारा सबसे एंड पॉइंट रहता है, तो इसलिए हमारा इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। इस पेपर में काफ़ी सारे एस्पिरेंट को सिर्फ दो ऑप्शन में ही उन्होंने गलतियां करके बैठे हैं और दो ही ऑप्शन में से जो उनको रीजनेबल लगा वही आंसर मार्क किया, लेकिन ऐसा नहीं था, जो ऑप्शन एग्जैक्ट करेक्ट था उन्होंने उसका आंसर की में करेक्ट आंसर मार्क करके रखा, इसलिए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा हमारा ऑप्शन सी। बढ़ते भी हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, ये सेम क्वेश्चन मैं आपको पढ़ा चुका हूँ इस क्वेश्चन क्या था देख लीजिएगा, which type of wind turbine operation is independent of a wind direction. That means कोई भी डायरेक्शन से अगर विंड आती है, ठीक है, नॉर्मल अगर हमारा, ठीक है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस अगर हमारा ये रहता है, ठीक है, विंड टर्बाइन, तो मुझे बताओ अगर इसके विंड डायरेक्शन चेंज होती है तो हमारे पास में इसके ऊपर इसका जो डायरेक्ट उसका जो इफेक्ट है वो हमारे विंड टर्बाइन के ऊपर देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर हमारे पास वर्टिकल एक्सिस मशीन है, ठीक है, ये आप हो देख सकते हो, ये होते हैं हमारे पास में वर्टिकल एक्सिस मशीन, तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसका जो विंड टर्बाइन का जो ऑपरेशन है वो इंडिपेंडेंट है उसके विंड के डायरेक्शन के ऊपर। कोई भी डायरेक्शन से अगर विंड आती है तो उसके ऊपर उसका जो इफेक्ट है, ठीक है, इसके ऊपर नहीं आने वाला है, इसलिए हमारा इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, अब देख सकते हो हमारे पास ऑप्शन कौन से कौन से थे, direct wind direct wind machine, indirect wind machine, ये तो दोनों ऑप्शन रह ही नहीं सकते। और हॉरिजॉन्टल एक्सिस मशीन आप सोच के देख सकते हो, ठीक है, ये हो गया इसका नेसल, ठीक है, और ये हो गया इसका फ्रेम, ठीक है। तो ये जो होता है हमारा, ठीक है, ये होता है हमारे पास में हॉरिजॉन्टल एक्सिस मशीन। तो अगर ये डायरेक्शन से अगर विंड आती है तो क्या इसके ऊपर इफेक्ट करेगा? डेफिनेटली इफेक्ट आएगा इसका, इसलिए हम लोग उसको मार्क नहीं कर सकते। इस तरीके से आपको एग्जामिनेशन में ऑप्शन को एलिमिनेट करके भी आप आंसर को मार्क कर सकते हो, ठीक है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाता है। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास में, in a dash the primary fuel produces high temperature thermal energy and the heat rejected from the process is used to generate power through a recovery boiler and a turbine generator. मतलब क्या बोला गया है कि एक हमारे कौन से ऐसे प्रोसेस के अंदर जो हमारा प्राइमरी फ्यूल जो है वो प्रोड्यूस करता है हाई टेम्परेचर थर्मल एनर्जी, ठीक है, और जो हमारे पास में हीट निकल जाती है बाहर, जो हीट रिजेक्ट होती है, ठीक है, आफ्टर this process completion, तो उसके बाद में वो जो यूज़ की जाते हैं पावर को जनरेट करने के लिए, ठीक है, through a recovery boiler and a turbine generator. तो उसको हम लोग कहते हैं, उसको हम लोग एक तरीके से हम लोग को जनरेशन भी कह सकते हैं। तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, bottoming cycle. In a bottoming cycle the primary fuel produces high temperature thermal energy and the heat rejected from the process is used to generate power through a recovery boiler and a, uh, and a turbine generator. ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इस हमारा, हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी। ओके, बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन काफी सिंपल पूछे गए थे। क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास में, which is the correct statement with regards to the steam jet draught. ठीक है, स्टीम जेट ड्रॉट से रिलेटेड इसमें से कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है। ओके, आप देख सकते हो ऑप्शन हम लोग एक बार देख लेते हैं। Less space requirement, capability of using low grade fuel, ठीक है, simple and cheap system, higher draught production. ठीक है, तो सबसे ज्यादा इसका मेजर करेक्ट स्टेटमेंट अगर हम लोग देखते हैं with regarding to the steam jet draught, तो होता है सिंपल एंड चीप सिस्टम। ठीक है, काफी सिंपल और काफी चीप, काफी सस्ता ये सिस्टम हमारा रहता है। Less space requirement, capability of using low grade fuel, ये सारे कंफ्यूजन कराने वाले ऑप्शन है गए, इसी से आपको बचना था। ठीक है, तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा था। और इसीलिए मैं आपको काफ़ी कबार काफ़ी कबार कहता हूँ कि आपको क्वेश्चन का कॉन्टेक्स्ट समझना है आगे आने वाले एग्जामिनेशन के लिए, ना कि आपको क्वेश्चन को लर्न करना है। और एक चीज़, काफ़ी दिनों से एक स्टूडेंट का हमें पर्टिकुलर ये रिक्वेस्ट आ रहा थी कट ऑफ के बारे में। कट ऑफ कोई भी डिफाइन नहीं कर सकता, जितना भी आपका कट ऑफ लगता है, जितना भी आपका मेरिट लिस्ट लगता है गाइज, मैं आपको बता दूं काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स के पास में पास में जो सुपरवाइजरी हमारे पास में सर्टिफिकेट होता है वो नहीं होता है। ठीक है, काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स आपके आपसे ज़्यादा भी स्कोर कर सकते हैं, ठीक है, बट उनके पास कुछ डॉक्यूमेंट्स ना होने के कारण वो आगे चल के उनका जो कैंडिडेचर है वो वैलिड नहीं रह सकता है, ठीक है। तो इसलिए आप इस चीज़ को लेकर डरिएगा मत, ठीक है, कि आपका, आपका जो सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। आप आपकी प्रोसेस को फॉलो कीजिए। डेफिनेटली अगर आपका जो रैंकिंग है वो अच्छी तरीके से ऑप्टिमम रैंकिंग होगा, एक दो से कम ज़्यादा भी अगर होता है, ठीक है, तो भी चल जाता है, ठीक है, क्योंकि काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स के इनिशियली स्टेज में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में दिक्कतें आ जाती है, काफ़ी कबार कैंडिडेचर उसको नहीं लेते, उस जो आपको नहीं ले चूज़ करते, तो इसलिए कबार काफ़ी कबार जो हमारे पास में कैंडिडेचर्स है वो बचे हुए रहते, बचे रह सकते हैं और उसी के कारण हमारे पास में एक चांस रह सकता है कि हमारा एक उसमें भी सिलेक्शन हो जाए। तो इसलिए आपको कट ऑफ की चिंता बिल्कुल भी नहीं करनी है, आपको सिर्फ प्रोसेस को फॉलो करना है, ठीक है। ऐसा नहीं है कोई भी अगर आपको डायरेक्ट प्रेडिक्शन प्रेडिक्शन दे रहा होगा कि हमारा कट ऑफ इतना आ रहा है उतना जा रहा है, ठीक है, इसको आपको बिल्कुल भी बातों को ध्यान में नहीं देना है, ठीक है। तो बिल्कुल आप इसको कट ऑफ के लेकर चिंतित मत होइएगा, ओके। बढ़ते भी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास में, which type of fibres are used for a short short distance transmission of a signal. मैंने आपको काफी बार बताया था कि रिसेंटली जो ये पेपर्स होते थे यूपीपीसीएल का वगैरह, ठीक है, उसको आप फॉलो कीजिएगा, ठीक है। उसी में से इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जिन एस्पिरेंट्स ने इसको फॉलो किया होगा, ठीक है, उनका ये पेपर डेफिनेटली अच्छा गया होगा। मैं आपको हमारे पास में दो से तीन एस्पिरेंट्स का अभी रिव्यू भी आ चुका था, उन्होंने टेलीफोनिक कॉन्टैक्ट करके हमें बताया भी कि उनका ये पेपर काफ़ी अच्छा गया करके। जस्ट उन्होंने सारी सिंपल सिंपल चीज़ें फॉलो की जो भी जो भी मैं उनको टाइम टू टाइम बताते जाता था, ठीक है। अब देखिए हम लोग इस क्वेश्चन का अप्रोच करते हैं। क्वेश्चन में क्या पूछा गया, which type of fibre are used for a short distance transmission of a signal. Short distance transmission के लिए हम लोग इसमें से कौन सा फाइबर ऑप्टिक को यूज करते हैं। यहाँ पे ऑप्शन में क्या कौन से कौन से ऑप्शन गिवन है, ग्लास फाइबर हो गया, multi mode, plastic optical fibre and single mode fibre. अब इसके लिए मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ गाइस, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि आपको शॉर्ट डिस्टेंस ट्रांसमिशन मोड करके शॉर्ट डिस्टेंस के लिए आपको सिंगल मोड गेस वर्क करते हो और लॉन्ग डिस्टेंस के लिए मल्टी मोड, इस तरीके से गेस वर्क बिल्कुल भी नहीं करना है एग्जामिनेशन में। यही एग्जामिनर आपको क्वेश्चन जो प्रोवाइड कराता है ये गूगली क्वेश्चन हमें देखने को मिलते हैं। होता क्या है कि ये इस तरीके से क्वेश्चन को हम लोग गेस वर्क करके काफ़ी कबार ऑप्शन सिलेक्ट करके आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन एक एक क्वेश्चन जो है आपका आपको नेगेटिव मार्किंग के साथ आपका जो सिलेक्शन है आपके आपसे दूर लेके जाता है, ठीक है। इसलिए आपको ये चीज़ें ध्यान में रखनी होगी। शॉर्ट डिस्टेंस ट्रांसमिशन के लिए हम लोग जो फाइबर यूज़ करते हैं वो रहता है हमारा मल्टी मोड फाइबर का, is very very important है, ठीक है। मल्टी मोड फाइबर इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। अब इसके लिए आपको मैंने एक चार्ट प्रोवाइड किया आगे आने वाले स्लाइड्स के अंदर, जिसके अंदर आपको सिंगल मोड ऑप्टिकल फाइबर और मल्टी मोड ऑप्टिकल फाइबर का जो मोस्ट कॉम्प्रहेंसिव हमारा ये है डिफरेंस है, ये मैंने आपको प्रोवाइड किया। और जो मैंने आपको पर्टिकुलरली कलर करके रखा है पॉइंट्स, वो आपको एग्जामिनेशन के लिए ध्यान में रखना होगा, चाहे वो आपकी यूपीपीसीएल जे के एग्जामिनेशन हो, चाहे वो दूसरे एग्जामिनेशन हो पर्टिकुलरली, ठीक है। Design to carry only single mode of a light transverse mode, ठीक है। और यहाँ पे बोला गया है मल्टी मोड में क्या है, design to carry multiple modes of a light at once, ठीक है। ये एक पॉइंट इंपॉर्टेंट हो गया। ये यहाँ पे जो नेक्स्ट पॉइंट मैंने रेड कलर में हाईलाइट करके रखा है वो आप अच्छी तरीके से पढ़ लीजिएगा। They have a smaller core about nine micrometers in a diameter and the core of core diameter is 50 micrometer और अबव। ये आता है हमारे पास multi mode multi mode optical fibre में। ऐसा ज़रूरी नहीं कि हमने जो हाईलाइट करके रखे वही इंपॉर्टेंट है, बाकी भी आपको जो टेबल मैंने मेंशन करके रखा है वो भी इंपॉर्टेंट है।
और ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बेसिकली हमारे पास में नेक्स्ट जो डिफरेंस आपको दिखाया जा रहा होगा, ठीक है, ये भी हाईलाइटेड है मैंने, ठीक है, इसमें कौन से कौन से फाइबर ऑप्टिकल्स के टाइप्स रहते हैं, ठीक है। सिंगल मोड फाइबर है high bandwidth compare to the multi mode fibre as much as one lakh gigahertz, ठीक है, इसका जो बैंडविड्थ है वो लो रहता है मल्टी मोड का। इस तरीके से जो आपको डिफरेंस है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो मैं आपको हाईलाइट करके रखा हूँ ये तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनेशन में काफ़ी बार ये पूछे ही जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारे उसमें मैंने ग्रीन कलर में हाईलाइट करके रखा है, then हमारा लास्ट इसके एप्लीकेशन कहाँ पे रहते हैं, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है गाइस, एक क्वेश्चन भी अगर आपको इसमें से सिलेक्शन आपको दिलाता है, ठीक है, एक क्वेश्चन भी आपको आ जाता है एग्जामिनेशन में इस पॉइंट से, तो डेफिनेटली आपको काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद रहता है एक एक मार्क भी, ठीक है। बट देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या पूछा गया हमारे पास में, acetone is a biomass product, biomass product that is related to dash category, ठीक है। एसीटोन की बात की गई, ये एक हमारा बायोमास प्रोडक्ट है जो किससे, uh, कौन से कैटेगरी से रिलेट करता है, fuel, cosmetic and perfumes, detergents and cleaning product, food additives and nutritional supplement. तो एसीटोन जो है ये पर्टिकुलरली हमारा कॉस्मेटिक और परफ्यूम से रिलेटेड है, ठीक है। These are used for these are used in a cosmetic and perfumes, ठीक है। आ, एक हमारे पास में इसका जो अरोमा बढ़ाने के लिए या फिर हम लोग कह सकते हैं फूड एडिटिव्स में भी हम लोग इसको यूज़ करते हैं। अब देखिए आप इसको यहाँ पे इस चार्ट को देख के आप बोलोगे कि यहाँ पे सर फूड एडिटिव्स भी है, तो क्या ऑप्शन फोर भी इसका करेक्ट आंसर नहीं हो सकता था? नहीं, डेफिनेटली यहाँ पे क्या बोला है, न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट में हम लोग इसको आंसर नहीं कर सकते। बेसिकली क्या है, एसीटोन जो है, अगर अभी बायोमास प्रोडक्ट हम लोग बात करते हैं, रफ आइडिया जो आती है वो आती है हमारे पास में कॉस्मेटिक एंड परफ्यूम्स की, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is, in a DC distribution which parameter is considered for a low voltage drop in a distribution line. काफी सिंपल सा क्वेश्चन है गाइस, इसीलिए मैं आपको बताता हूँ हमारे कॉन्सेप्ट स्ट्रांग होना जरूरी है। डीसी डिस्ट्रीब्यूशन की अगर हम लोग बात करते हैं तो वोल्टेज ड्रॉप किसके कारण होगा, क्या मुझे बताओ डीसी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में हमें इंडक्टेंस देखने को मिलता है, कैपेसिटेंस देखने को मिलता है? नहीं, तो इससे एसोसिएटेड जो हमारे पैरामीटर्स है वो भी इंक्लूड नहीं होंगे, जस्ट लाइक रेजिस्टेंस भी नहीं आएगा उसमें, that mean sorry inductance भी नहीं आएगा, कैपेसिटेंस भी नहीं आएगा, capacitance, inductance, resistance and capacitance, ये तीनों भी ऑप्शन गलत हो जाएंगे। सिर्फ रेजिस्टेंस के द्वारा हमारे पास में यहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप क्रिएट होता है, ठीक है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is, which of the following safety tip is correct while working with और नियर इलेक्ट्रिसिटी। इसमें से कौन सी सुरक्षा टिप, ठीक है, सेफ्टी टिप हमारी करेक्ट है अगर हम लोग इलेक्ट्रिसिटी के साथ या फिर इलेक्ट्रिसिटी के पास में काम कर रहे होंगे, तो काफ़ी सिंपल सा इसका आंसर है गाइस। हमें क्या यूज़ करना है, एक्सटेंशन कॉर्ड और equipment that is related, that is rated for a level of amperage और wattage that you are using. मतलब इसका यह है कि जो हम लोग जिस एम्पियर पे या फिर जिस वैट के ऊपर जो हमारे पास में जो प्रोडक्ट है, मान लो कि हमारा इक्विपमेंट है, ठीक है, ये मान लो रेटेड है ट्वेल्व एम्पियर के रेटिंग के लिए, ठीक है, तो आपके पास जो एक्सटेंशन कॉर्ड यूज़ कर रहे हो, इक्विपमेंट यूज़ कर रहे हो, सेफ्टी इक्विपमेंट यूज़ कर रहे हो, तो उतना ही आप, उतना तो आपका होना ही चाहिए, उतना रेटिंग होना ही चाहिए। That, that means मान लो अगर आप ग्लव्स यूज़ कर रहे होंगे तो उसके लिए आपका जो रेटिंग है, स्टैंडर्ड रेटिंग, वो ट्वेल्व एम्पियर का होना चाहिए, उससे ज़्यादा हुआ तो भी चलता, लेकिन उस, उसके इक्विवेलेंट आपका ये होना चाहिए। काफ़ी सिंपल सा और फंडामेंटल उन्होंने क्वेश्चन ये पूछा था। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। हालांकि आप तीनों भी ऑप्शन पढ़ सकते हैं, these are not relevant. Okay, Next question is among the following, ये सेम क्वेश्चन हमने कराया गया, इस काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी बार आपको ब-, बताया था कि ऐसा क्वेश्चन आता है और ये सेम क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिला, ठीक है। रिसेंटली जो मैं आपको Previous Year Paper करा था, ठीक है, उसी में से आपको ये क्वेश्चन पूछा गया था। यहाँ पे क्या क्वेश्चन में है, among the following which AC track electrification is not used in a traction system in a railway. इसमें से एसी ट्रैक इलेक्ट्रिफिकेशन में हमारे कौन से, अ, that means Indian railway में जो ट्रैक्शन सिस्टम होता है हमारे पास में, ठीक है, रेलवेज में अंदर, not particularly Indian railways, तो इसमें से कौन सा हमारा सिस्टम यूज नहीं होता। तो बेसिकली ध्यान में रखिएगा AC three phase four by thirty three K V use होता नहीं है। ओके, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का इनकरेक्ट आंसर आ जाएगा। यहाँ पे मैंने, अ, ट्रैक इलेक्ट्रिफिकेशन सिस्टम में डीसी सिस्टम, एसी सिस्टम और कंपोजिट सिस्टम का आपको एक, अ, बाइफर्केशन आपको बताया, जहाँ पे हमारे पास में डीसी सिस्टम में हम लोग कौन से कौन से वोल्टेज लेवल को यूज़ करते हैं, ठीक है। अ, मेन लाइन में सिंगल फेज में हम लोग कौन से कौन से रहते हैं, कंडो सिस्टम रहता है eleven K V twenty five hertz रहता है, fifteen K V sixteen two by three hertz, uh, sixteen two by three hertz रहता है, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जामिनेशन में पूछा गया है, ठीक है। सिंगल फेज, थ्री फेज में हम लोग कौन सा यूज़ करते हैं, ठीक है, two overhead conductor wires running rail as a third phase at a thirty six hundred volt sixteen two by three hertz, ये ठीक है, ये सारे रिलेवेंट है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, which is not use for traction system in a railways. Okay, ये आपको मैंने एक्सपांडेड फॉर्म में बताया, अगर आप इसको, अ, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन क्या कह रहा है, which type of protection is ensured by a protective devices in an electrical installation in a building. Question में क्या कह रहा है हमारे पास में, which type of protection is ensured by protective devices in an electrical installation in a building. उसको हम लोग कहते हैं हाई करंट प्रोटेक्शन गाइस, काफी सिंपल है। कौन सा ऐसा प्रोटेक्शन है जो प्रोटेक्टिव डिवाइसेस के द्वारा इंश्योर होना चाहिए कि वो प्रॉपरली वर्क करे। इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशन अगर हम लोग करते हैं बिल्डिंग के अंदर, उसमें हमें हाई करंट प्रोटेक्शन मिलना ही चाहिए, काफ़ी कंपलसरी होता है, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखिए क्वेश्चन का पूछने का ही तरीका उन्होंने चेंज कर दिया, बाकी जो फंडामेंटल है गाइस, अगर आपके कॉन्सेप्ट और फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है तो इस एग्जामिनेशन को क्लियर करने के लिए कोई भी बड़ी बात नहीं, ठीक है। इससे हालांकि आपके कट ऑफ के ऊपर भी आप इसमें स्कोर कर सकते थे, सिर्फ आपके फंडामेंटल क्वेश्चन को आपको टैकल करना आना चाहिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास में, ये क्वेश्चन हालांकि हमारे पास में मराठी में लिखा होता है, खालीलपैकी कोणते विधान सूक्ष्म जलविद्युत यंत्राशी माइक्रो हाइड्रो पावर प्लांटशी संबंधित आहे, ठीक है। इसको हमने कन्वर्ट करके इसका इंग्लिश में आपको कन्वर्जन आपको बता दिया। क्वेश्चन ऐसा बन हो सकता है, मे बी अगर आप इसमें कुछ रिलेवेंस अगर आपको चेंज हो सकती है तो मुझे डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। क्वेश्चन क्या है, which of the following statement is related to the micro hydro power plant, ठीक है। माइक्रो हाइड्रो पावर प्लांट से इसमें से कौन सा रिलेट, स्टेटमेंट जो है रिलेट करता है। देखिए इसमें से इसका करेक्ट आंसर है जो मोस्ट रिलेवेंट है वो हमारे पास ऑप्शन है energy expansion is a possible, ठीक है। Environmental friendly and economical source of energy, integration of local, integration to local power grid is possible, हालांकि इसका एक करेक्ट आंसर है। बट ये क्वेश्चन अगर हमारे, अ, ओपिनियन से देखें तो हालांकि इसमें काफ़ी सारे ऑप्शन हमारे बैक एंड फोर्थ बन सकते हैं, ठीक है। बट इसका करेक्ट आंसर जो मेंशन करके रखा है और वो रिलेवेंट है, हालांकि हम लोग रिलेट इसमें से, अ, डाउट भी निकाल सकते हैं कि ये एनवायरमेंटल फ्रेंडली भी हम लोग मार्क कर सकते हैं, ठीक है। तो काफ़ी पॉसिबिलिटीज बने के, बना के रखिए, लेकिन इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, ठीक है।
देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास में, which type of batteries are the most efficient and preferred for electrical vehicles. आपने देखा होगा रिसेंटली इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स में काफ़ी ज़्यादा एडवांसमेंट हो चुका है, तो उसके लिए हम लोग कौन सी बैटरी का इस्तेमाल करते हैं, तो आपको सिंपली ध्यान में सिंपली ध्यान में रखना होगा लिथियम आयन बैटरीज, ठीक है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखिए एक सेल रहता है one eight six double zero, ठीक है। मैं आपको एक टास्क देता हूँ, ये आपका जो सेल है इसके रेटिंग रहता है one eight one eight six double zero cell रहता है, ठीक है, रिचार्जेबल सेल रहता है। अब मुझे बताइए कि इसको हम लोग one eight six double zero ही क्यों कहते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में आपको एक होमवर्क करके दे रहा हूँ, ठीक है। और ऐसे ही क्वेश्चन आपको आजकल के एग्जामिनेशन में देखने को मिल रहे थे। इस तरह से आपको हमारे पास सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन हम लोग इसका बैटरी पैक भी बनाते हैं, ठीक है। तो आपको करेक्ट आंसर ध्यान में रखना होगा, वो है हमारे पास option D lithium ion batteries. Next question is which type of energy can be transferred by conduction, convection and radiation. काफी सिंपल है गाइस, टेंथ ट्वेल्थ बेस्ड क्वेश्चन है। ऐसी कौन सी एनर्जी हमारी कंडक्शन से भी ट्रांसमिट होती है, कन्वेक्शन से भी और रेडिएशन से भी। लाइट होती है क्या, इलेक्ट्रिकल होती है क्या, मैकेनिकल क्या, नहीं, सिंपल है हीट। हीट हमारी रेडिएशन के थ्रू भी ट्रांसफर होती है, कंडक्शन के थ्रू भी ट्रांसफर होती है और कन्वेक्शन के थ्रू भी होती है, ठीक है। बेसिक सा क्वेश्चन था, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अब ये क्वेश्चन हमने काफ़ी बार कबार आपको पढ़ा दिया गाइस, और ये सेम आपको मैंने रिकमेंड भी किया था सेशन में, वही सेम क्वेश्चन आपको उठा के यहाँ पे पूछ लिया गया। क्वेश्चन में क्या है, which is defined as the ratio of initial illumination to the ultimate ultimate maintained illumination on the working plane. मैंने आपको बताया था, सिर्फ डेफिनेशन आपको ध्यान में रखोगे तो वही सेम आपको डेफिनेशन उठा के आपको क्वेश्चन के फॉर्म में बन सकता है कर वही जो मैंने आपको बताया था वही आज प्रूव हुआ है और वही सेम आपको क्वेश्चन पूछा गया। इसका करेक्ट आंसर है डेप्रिसिएशन फैक्टर। देखिए डेप्रिसिएशन फैक्टर मतलब क्या होता है, it is defined as the ratio of initial illumination to the ultimate maintained illumination on the working plane, and इसका जो वैल्यू है it is always more than one. ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। आने वाले एग्जामिनेशन में ये भी पूछा जा सकता है कि डेप्रिसिएशन फैक्टर का वैल्यू मोर देन वन रहता है या लेस देन वन रहता है करके। और ये सेम क्वेश्चन हमने पढ़ाया था हमारे top sixty plus important MCQs on illumination इस सेशन के अंदर। मैंने आपको बताया था ये सारे एप्लीकेबल एप्लीकेबल है आपके सारे ए और जी एग्जामिनेशन के लिए, सभी परीक्षाओं में पूछे जाने वाले प्रश्न, ठीक है। सेम क्वेश्चन आपको एज it is आपको पूछा गया है, ठीक है। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास, the locomotive that uses both fuel and electricity to run on the road is known as dash. ठीक, उसको हम लोग क्या कहेंगे, ऐसा एक लोकोमोटिव जो फ्यूल भी यूज करते हैं और इलेक्ट्रिसिटी भी यूज करते हैं, उसको हम लोग कहेंगे hybrid electrical locomotive guys. CNG operated नहीं हो सकता इसमें, इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स भी नहीं हो सकता, पेट्रोल इंजन लोकोमोटिव तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि इसमें बोथ बोला गया, फ्यूल भी यूज कर रहे हो इलेक्ट्रिसिटी। इलेक्ट्रिक व्हीकल में हम लोग सिर्फ इलेक्ट्रिसिटी यूज कर रहे हैं, पेट्रोल में सिर्फ पेट्रोल, तो दोनों ऑप्शन यहीं पे कट हो गए, ठीक है। अब देखिए हमारे पास में सीएनजी ऑपरेटेड लोकोमोटिव में ये सीएनजी क्या हो गया, ये सिर्फ हो गया हमारा फ्यूल, बट क्या इसमें इलेक्ट्रिसिटी आ रही है क्या नहीं, तो ये भी हमारा ऑप्शन एलिमिनेट हो जाता है। Hybrid that means combination of both fuel as well as electricity. Option C will be the correct answer in this case. देखते हैं हमारा next question, which is a wrong application of auto transformer. Auto transformer का इसमें से कौन सा एक रॉन्ग एप्लीकेशन है बोला गया। देखिए ऑटो ट्रांसफार्मर हमें कहाँ यूज होता है ये अगर आपको पता होगा तो हम लोग डायरेक्टली ऑप्शन भी एलिमिनेट कर सकते हैं, ऐसा भी हमें अप्रोच लगाना होता है एग्जामिनेशन में, आप देख सकते हो।
हम लोग इंडक्शन मोटर स्टार्टर में ऑटो ट्रांसफार्मर यूज़ करते हैं, ठीक है। हमारे पास में फर्नेस ट्रांसफार्मर में हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। And to give small boost to a distribution cable to correct for the voltage drop, correct voltage drop के करेक्शन के लिए भी हम लोग ऑटो ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल कर सकते हैं एट सर्टन एक्सटेंट, ठीक है, कंडीशंस भी अप्लीकेबल। लेकिन वेल्डिंग ट्रांसफार्मर में हम लोग ऑटो ट्रांसफार्मर यूज़ नहीं करते गाइस। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। आपके लिए एक टास्क है, ठीक है, छोटे छोटे टास्क आजकल मैं रिसेंटली देने लग गया हूँ। अब मुझे बताइएगा होम क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में कि जो वेल्डिंग ट्रांसफार्मर है क्या हमारा स्टेप अप रहता है या फिर स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर रहता है या फिर इसमें से दोनों भी नहीं रहता, कौन सा ट्रांसफार्मर रहता है वेल्डिंग ट्रांसफार्मर। और अगर हम लोग स्टेप अप यूज़ करते हैं तो या फिर स्टेप डाउन ही यूज़ करते हैं तो क्यों यूज़ करते हैं, ये भी मुझे एक शॉर्ट आपका ब्रीफ एक्सप्लेनेशन बताइएगा। मुझे टेक्निकल लैंग्वेज नहीं चाहिए, बस आपका अंडरस्टैंडिंग आपको यहाँ पे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होगा। Okay, next question is working principle of a which type of analog instrument is based on the Hall effect. Same question आपको पढ़ाया था गाइस कि जो हमारे हॉल इफेक्ट के ऊपर वर्क होने वाले जो एनालॉग इंस्ट्रूमेंट है उसमें अंदर कौन सा कौन सा मीटर आता है, मैंने आपको बताया अभी था। ये सेम क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा करके कि हॉल इफेक्ट के ऊपर हमारा जो एनालॉग इंस्ट्रूमेंट वर्क करता है वो है हमारे पास में फ्लक्स मीटर, ठीक है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर जाएगा। उसका हॉल सेंसर भी आजकल रिसेंटली काफ़ी काफ़ी जगह यूज़ होता है, ठीक है। तो ये मैग्नेटिक सेंसर जो है हम लोग उसको कह सकते हैं, जो फ्लक्स मीटर जो रहता है, ठीक है, फ्लक्स मीटर भी इसकी इसी हॉल इफेक्ट के प्रिंसिपल के ऊपर वर्क करता है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is in a dash gasification agent enters the bed at a relatively faster rate from the bottom of the vessel and exit from the top. ऐसा कौन सा गैसिफिकेशन में जो एजेंट एंटर होता है हमारे पास में at a relatively fast rate from the bottom and exit from the top, तो वो होता है हमारे पास में फ्लूइडाइज्ड गैसीफायर में। फ्लूइडाइज्ड गैसीफायर में इस क्वेश्चन को अगर आपने नहीं आता होगा, इग्नोर भी किया रहा था, स्किप भी किया रहा था तो भी चल जाता था, ठीक है। अगर आपको नहीं याद आता है तो नहीं आपने पता, आपने पढ़ के रखा होगा what is fluidised gasifier. ये सेम प्रिंसिपल होता है इस हमारे पास में फ्लूइड गैसी फ्लूइडाइज्ड गैसीफायर के अंदर। होता क्या है बेसिकली, ये आपको फंडामेंटल क्वेश्चन सिर्फ इसके डेफिनेशन में ही पूछा गया, ठीक है। आपको सिर्फ उसका बेसिक जो दो लाइनें होती है what is fluidised gasifier, ठीक है, उसका जो उसके कैरेक्टरिस्टिक्स है उसी के ऊपर क्वेश्चन बना दिया और आपको इसमें क्वेश्चन में आपको पूछ लिया गया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखते हुए किस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया है। ओके, देखते हुए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन काफ़ी सिंपल था, सेम हमने काफ़ी कवर कर चुके। In a dash conductor which connects localised generating station to the area where power is to be distributed. मतलब ये कौन सा है हमारा, सिंपल है गाइस। देखिए इसमें क्या किया, काफ़ी सारे एस्टिमेट्स में हालांकि गलतियां हुई हुई है इसमें से मैं आपको मैं बता देता हूँ गलतियां किस तरीके से हुई है कि आपको जनरेटिंग स्टेशन यहाँ पे उन्होंने वर्ड को कैप्चर कर लिया और एग्जामिनर ने यही सोच के ये वर्ड में आपको आपको घुमाने की कोशिश की। मैं आपको बता देता हूँ, generating station to local area where power is to be distributed. तो काफ़ी सारे एस्पिरेंट ने हमें जितने भी एस्पिरेंट्स ने उन्होंने हमें कनेक्ट किया, उन्होंने इसका आंसर जो है ट्रांसमिशन मार्क किया, लेकिन ये आंसर गलत हो जाएगा इस, ठीक है। ट्रांसमिशन इसका आंसर नहीं है, उसको हम लोग कहते हैं फीडर, ठीक है। It is known as a feeder. देखिए फीडर क्यों कह सकते हैं हम लोग कि जो लोकलाइज जनरेटिंग स्टेशन है, अगर हम लोग लोकलाइज की बात करते हैं, ठीक है, localise power hub to power where to be it is to be distributed, तो हम लोग किसके द्वारा करते हैं, तो वो फीडर के द्वारा ही करते हैं, ठीक है, not by service man, ठीक है, not by distributor, not by transmission line. तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर जाएगा। इस लोकलाइज वर्ड को ही सिर्फ चैलेंज किया जा सकता है, ठीक है। तो जनरेटिंग स्टेशन को इसको बात मत ध्यान में रखिएगा, इसको हम लोग कह सकते हैं फीडर, फीडर, क्योंकि लोकलाइज जनरेटिंग स्टेशन बोला गया to the area where power is to be distributed, तो हम लोग फीडर का ही इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। यही सारे क्वेश्चन जो है आपको गूगली क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। गूगली के क्वेश्चन के द्वारा हम लोग देख सकते हैं कि काफ़ी कबार क्वेश्चंस को उल्टा पुल्टा करके आपको घुमाने की, आपको कंफ्यूज करने की काफ़ी ज़्यादा कोशिश की जाती है, और यही हमें लैंग्वेज को समझना होता है, ठीक है गाइस। Not necessarily आपने कितने भी number of question, thousand question, बीस हज़ार क्वेश्चन भी अपने कवर करके रखे, लेकिन अगर आपका फंडामेंटल बेस स्ट्रॉन्ग है तो आपको कोई भी एग्जामिनेशन क्लियर करने के लिए काफ़ी ज़्यादा दिक्कत नहीं जाएगी, ठीक है। देखते हुए हमारा next question, which design specification is not required to be considered for AC drive. AC drive के लिए हमारा कौन सा इसमें से जो स्पेसिफिकेशन है वो नहीं कंसिडर किया जाता है, ठीक है। तो देखिए फ्रीक्वेंसी रेंज जनरली कंसिडर किया जाता है, ऑपरेटिंग टेम्परेचर और कंटिन्यूस करंट, ठीक है। ये जो हमारा एसी ड्राइव है ये तीनों फैक्टर जो है वो हम लोग कंसिडर करते हैं, लेकिन रेक्टिफायर कंट्रोलर ये हमारा डिजाइन स्पेसिफिकेशन नहीं है, which is to be considered for a AC drives. Okay, option D इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखते हुए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास में, which type of turn off method turn on method is used for a radiation, is used to radiation intensity. हालांकि काफ़ी जगह जो क्वेश्चंस में हमें आ, इसके ग्रामर मिस्टेक भी हमें देखने को मिल रहे हैं, which type of turn on method is use to radiation intensity, ठीक है। थोड़ा सा फ्रेमिंग हमें इंप्रूवमेंट और चाहिए थी ऐसा हमें लग रहा है, ठीक है, आप देख सकते हो, ठीक है, क्योंकि इसके कारण होता है कि क्वेश्चन को समझने के लिए काफ़ी बार दिक्कत जाती है। तो हालांकि इसका करेक्ट आंसर है लाइट ट्रिगरिंग, ठीक है। लाइट ट्रिगरिंग में क्या होता है, रेडिएशन इंटेंसिटी के थ्रू हमारे इस गेट सिग्नल को, इस गेट को एक्चुएट किया जाता है, ठीक है। जैसे हम लोग पल्स प्रोवाइड कराते हैं गेट सिग्नल को, इसके बदले यहाँ पे हमारा लाइट इमिट हम लोग लाइट यहाँ पे हम लोग रेडिएट करते हैं, ठीक है, इस गेट गेट रीजन के पास में, तो उसको हम लोग कहते हैं लाइट ट्रिगरिंग। सिंपल सा क्वेश्चन था, फंडामेंटल है guys. Next question is, when an anode is positive with respect to the cathode with a gate circuit open, thyristor is said to be, ठीक है। जब हमारा एनोड पॉजिटिव होता है, सेम आपको क्वेश्चन में मैंने आपको रिसेंटली दो से तीन सेशन के पहले मैंने आपको ये कवर कराया था कि जब एनोड पॉजिटिव होता है विद रिस्पेक्ट टू कैथोड, ठीक है, और गेट सर्किट ओपन रहता है, तो हमारा थायरिस्टर कौन से मोड में रहता है, फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड में। काफ़ी सिंपल है, और आपको मैंने काफ़ी बार बता चुका हूँ कि आपको कैरेक्टरिस्टिक्स सिर्फ देखने के लिए देखने नहीं कि इस तरीके से हमारी कैरेक्टरिस्टिक्स ड्रॉ होती है, नहीं। यहाँ पे हमारे पास में रिवर्स ब्लॉकिंग मोड मतलब क्या रहता है, इस केस में हमारे पास में वोल्टेज या फिर करंट का वैल्यू क्यों कम रहता है, ठीक है, फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड मतलब क्या होता है, ठीक है, फॉरवर्ड लीकेज करंट क्या रहता है, ठीक है, ये सारी आप चीज़ें पता होनी चाहिए। तो ये होता है हमारे पास में फॉरवर्ड ब्लॉकिंग मोड, जब हमारे एनोड जो है पॉजिटिव रहता है with respect to the cathode, okay, इसको हम लोग कहते हैं forward blocking mode. Option C will be the correct answer in this case.
Next question is identify the following type of converter. इसके इस तरीके से आपको कन्वर्टर दिया गया था, हालांकि जो इमेज थी काफ़ी लो रेजोल्यूशन थी, तो हमने इसको कन्वर्ट करके रीड्रॉ करके आपके सामने प्रेजेंट करके रखा है, ठीक है। आप इसको देखते ही समझ सकते हो गाइस, ये कौन सा है हमारे पास में, एक सिंगल फेज है। आप देख सकते हो सिंगल फेज हमारे पास में कन्वर्टर है, लेकिन इसके हमारे पास फुल वेव है या फिर हाफ वेव है या फिर सेमी कंट्रोल है, फुल्ली कंट्रोल है, तो ध्यान में रखना होगा ये एक हमारा सेमी कन्वर्टर है, ठीक है, with R L E load, R L E load, that means resistance, inductance और ई, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास में बैटरी ई एम एफ सोर्स है, ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं आर एल ई लोड, ठीक है। सेमी कन्वर्टर इसलिए हमारे पास इसको हमने कंसिडर किया क्योंकि यहाँ पे हमारे पास में एक थायरिस्टर है with a pair of diode, ठीक है, दूसरा thyristor with a pair of diode, इसलिए हम लोग कहते हैं सेमी। अगर हमारे पास में चारों भी थायरिस्टर रहते तो हम लोग इसको कंसिडर कर सकते थे फुल कन्वर्टर, ठीक है, बट ये हमारा सेमी कन्वर्टर है। अब मुझे बताइए व्हाट इज एफ डी, काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन आपको पूछ रहा होगा इस कि ये एफ डी का मतलब क्या होता है। क्वेश्चन नंबर 23 मार्क करके मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। सो बढ़ते अभी हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास, which among the following is wrong feature for a single phase induction motor. इसमें से कौन सा एक फीचर जो है वो गलत है सिंगल फेज इंडक्शन मोटर को अगर हम लोग कंसिडर करते हैं। रिलायबल है, हाँ ये रिलायबल मोटर है, चीपर भी है, सस्ते भी आती है और कंस्ट्रक्शन भी काफ़ी सिंपल है। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि single phase induction motor is not a self starting motor. Okay, option D इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is which type of solar collector boiling the boiler up to the 80 degree centigrade. ये जो स्टेटमेंट्स है गाइस एज इट इज आपको पूछे गए एग्जामिनेशन में, ठीक है। काफ़ी सारी हमें कुछ कुछ जो पर्टिकुलर ग्रामेटिकल मिस्टेक्स हमें लगी है क्वेश्चन में ये पूछा गया है, हालांकि इसका मैं कॉन्टेक्स्ट बता देता हूँ कि ऐसा कौन सा सोलर कलेक्टर है वो हम लोग यूज़ करते हैं for a boiling the water, या फिर हम लोग कह सकते हैं boiling the particular thing up to the 80 degree centigrade, ठीक है, उसके अंदर का जो लिक्विड है तो हमारे पास में फ्लैट प्लेट सोलर कलेक्टर इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अब इस तरीके से हमने जो सोलर प्लेट कलेक्टर्स देखे होंगे it is known as the flat plate collector, ठीक है, flat plate solar collectors. Option D will be the correct answer in this case. ये थोड़ा सा जो स्टेटमेंट है ये थोड़ा सा इसका उनका जो फॉर्मेशन है वो गलत हो गया। Next question is in an induction motor the three phase of the stator are connected in a series across either a single or a DC source that type of a connection breaking is known as, उसको हम लोग कहते हैं जीरो सीक्वेंस ब्रेकिंग है, ठीक है, उसी को हम लोग कहते हैं जीरो सीक्वेंस ब्रेकिंग। बोला क्या गया है, इंडक्शन मोटर के अंदर जो थ्री फेजेस रहते हैं स्टेटर के वो कनेक्ट किए जाते हैं in a series across either a single AC और a DC source, that type of a connection breaking is known as a zero sequence breaking. आप देख सकते हो, ठीक है, सिंगल फेज एसी या डीसी सप्लाई को हम लोग कनेक्ट करते हैं, सारे स्टेटर सर्किट जो है, ठीक है, सारे स्टेटर वाइंडिंग हम लोग सीरीज में कनेक्ट करते हैं, ठीक है, और इसी को हम लोग कहते हैं जीरो सीक्वेंस ब्रेकिंग है। काफ़ी इंपॉर्टेंट और यूनिक क्वेश्चन था, ठीक है। Next question is which of the following is an incorrect statement for a digital modulation clamper. यहाँ पे कैंपर दिया गया था, अगर आप ऑफिशियल आंसर की देखते हो तो यहाँ पे कैंपर था, but it is a clamper with analogue modulation in a communication. तो ध्यान में रखना होगा एक हमारा ड्रॉबैक रहता है बेसिकली, ठीक है। यहाँ पे क्या बोला गया है, incorrect statement regarding the digital modulation clamper, ठीक है, डिजिटल मॉड्यूलेशन क्लैंपर के रिलेटेड हमें स्टेटमेंट पूछा गया, तो यहाँ पे हमारा इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा option D, it requires lesser channel bandwidth, ये गलत हो जाएगा इस, ठीक है।
It requires lesser channel bandwidth, ये हमारा इसका इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा। हालांकि higher bandwidth is required for a digital communication when compare to the analogue transmission of the same information, ठीक है, तो इसलिए इसका इनकरेक्ट स्टेटमेंट है option D. Next question is, अब देखिए क्वेश्चन काफी सिंपल सा था और ये भी हमने एलिमिनेशन के टॉपिक जो मैंने आपको बताया था, इसके पहले जो हमने एलिमिनेशन का एक सेशन लिया था उसी के अंदर ही हमने पढ़ाया करके, ठीक है। Largest solid, solid angle subtended at a centre of a sphere, उसको हम लोग क्या कहें, फोर पाई स्टेरेडियन रहता है, ठीक है, लार्जेस्ट सॉलिड एंगल, ठीक है। अब एंगल और सॉलिड सॉलिड एंगल में आपको सिंपली पता होना चाहिए कि स्पीयर में क्या अगर होता है, स्पीयर में क्या होता है, largest solid angle subtended at a centre of a sphere, ठीक है, वो कितना होना चाहिए, four by that is four pi steradians. Option A इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। और angle ratio of the ratio of subtended arc length on a circle to the radius is two pi radians, और यहाँ पे इसका क्या आंसर होता है, फोर पाई रेडियंस, ठीक है। दोनों भी ध्यान में रखना होगा, what is solid angle and what is angle. Option A इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। सेम क्वेश्चन हमने कवर कराया था। Next question is, what is the time between the instant of occurrence of the fault to the instant at which the relay contact open. मैंने आपको कितने बार कहा है कि हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आना ही आना है करके, थाउजेंड परसेंट एग्जामिनेशन में। और ये सेम क्वेश्चन हमने हमारे जो ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन का जो कोर्स है गाइस, काफ़ी एक डेढ़ साल पहले हमने इसको लॉन्च किया था, वो अभी भी काफ़ी पॉपुलर सेशन है हमारा, पॉपुलर हमारे कोर्स है हमारे एप्लीकेशन के ऊपर। उसके अंदर भी मैंने आपको बताया और हमारे ऐसे रेगुलर सेशन के अंदर भी बताया था कि आपको बताया था कि डिफरेंट डिफरेंट टाइमिंग रहते गए, रिले टाइम हो गया, ब्रेकर ऑपरेटिंग टाइम हो गया, आर्किंग टाइम हो गया। तो अब में हमें क्या क्वेश्चन में क्या पूछा गया, ऐसा time, time between the instant of occurrence of the fault, ठीक है, फॉल्ट होने से लेके हमारा आ, ऐसा टाइम जहाँ पे हमारा रिले कॉन्टैक्ट ओपन होता है, इन दोनों बीच का जो टाइम रहता है उसको हम लोग कहते हैं रिले टाइम। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। ये होता है हमारा relay time, instant of fault inception to the instant of energizing the trip coil of a circuit breaker. और इसी के साथ में आपको ब्रेकर इंटरप्टिंग टाइम क्या होता है, फॉल्ट क्लियरिंग टाइम क्या होता है, काफ़ी अच्छी तरीके से हमने उस कोर्स के अंदर समझाया और आपको मैंने बताया था सेम क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिला और हम यहाँ पे हमें प्रूफ भी देखने को मिल सकता है कि same as it is examination में देखने को मिला गया, ठीक है। इसमें हमें ब्रेकर ओपनिंग टाइम क्या होता है, आर्किंग टाइम होता है, between instant of opening the arcing contact to instant of arc extinction, इन दोनों के बीच का टाइम, ठीक है। ब्रेकर इंटरप्टिंग टाइम में अब हमारा breaker opening plus arcing time आता है, ये इंपॉर्टेंट है, अभी भी आप ध्यान में रखिएगा, आने वाले एग्जामिनेशन में हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा, ठीक है। ये आपको जो स्कीमेटिक मैंने मेंशन करके रखा वो ध्यान में रखना होगा और ये दोनों पॉइंट्स भी, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, in direct current electric system power can be measured by. DC system में पावर हम लोग किसके द्वारा मेजर कर सकते हैं भाई, ठीक है, काफी सिंपल है, वोल्ट मीटर और एमीटर के द्वारा, ठीक है। In a direct current electric system power can be measured by single watt meter, ठीक है, three watt meter, two watt meter नहीं, सिंगल वोल्ट मीटर और एमीटर से हम लोग डीसी करंट सिस्टम में मेजर कर सकते हैं, सिंपली वोल्टेज और अगर हमारे उसमें करंट आ गया तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following unit is not a part of a DC drive, ठीक है।
क्वेश्चन में क्या पूछा गया, इसमें से कौन सा एक पार्ट नहीं है डीसी ड्राइव का। हमारे पास ऑप्शन कौन से कौन से, स्पीड रेगुलेशन यूनिट रहता है वहाँ पे, हमारे पास डीसी सप्लाई यूनिट रहता है, फील्ड सप्लाई यूनिट रहता है, लेकिन फ्रीक्वेंसी कंट्रोल यूनिट आप डीसी ड्राइव में आप रिलेट कर सकते हो क्या? नहीं गाइस, क्योंकि डीसी ड्राइव और यहाँ पे हमारे पास कहाँ पे आएगा फ्रीक्वेंसी कंट्रोल यूनिट, इसलिए हमारा एक पार्ट नहीं है। Speed regulation unit, DC supply unit and field supply unit are a part of a DC drive. Okay, next question is which of the following is an incorrect statement for a electric traction system. Electric traction system से इसमें से कौन सा एक इनकरेक्ट स्टेटमेंट है हमें ऑप्शन में से बताना है, ठीक है। Full driving torque is available from standstill, ये करेक्ट है statement. It produces high heat to the operate the engine, ये गलत है गाइस, ठीक है। इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन में क्या ये हाई हीट प्रोड्यूस करता है जस्ट लाइक अ स्टीम इंजन, ठीक है, नहीं गाइस, ये बिल्कुल ऐसा नहीं करता है। और यहाँ पे क्या बोला गया, it produces high heat to operate the engine, नहीं, ये हमारा स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट है, engine can be Engine can be run at its most suitable speed range, it has a smooth starting without shocks, ये स्टेटमेंट हमारे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो option B will be the correct answer in this case. यहाँ पे रन का जो वर्ड था वो मिस्टेकली वो नहीं प्रिंट हुआ था properly. Okay, next question is how many timer interrupt. देखिए टाइमर इंटरप्ट की बात की गई, नॉट लाइक रेगुलर इंटरप्ट, ठीक है। कितने टाइमर इंटरप्ट प्रेजेंट है हमारे 8051 माइक्रो कंट्रोलर के अंदर, ठीक है। अब देखिए माइक्रो कंट्रोलर ऐसा एक टॉपिक है जो आजकल एग्जामिनेशन में 100% पूछा जा रहा है गाइस, और ये आपको अच्छी तरीके से कवर करना होगा। तो आपको जो यूपीपीसीएल का जो हमारा सुपर एमसी के कोर्स है उसको ज्वाइन करना होगा डेफिनेटली। वो आपका अक्टूबर के मिड तक आपका कंप्लीट हो जाएगा। सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक टाइम लेके मैं आपको उसमें से इंपॉर्टेंट टेबल और चार्ट जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके आने वाले एग्जामिनेशन में वो हम लोग कवर करा रहे हैं उसके अंदर, उसको डेफिनेटली ज्वाइन कीजिएगा। उसी तरीके से आपको ये क्वेश्चन वहाँ पे भी आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे क्या पूछा गया, how many timer interrupts are present in 8051 micro controller, उसमें हमारे पास मिले थे दो टाइमर इंटरप्ट। ओके, तो ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखिए हो गया हमारा टाइमर जीरो और दूसरा टाइमर वन। इसका रूम लोकेशन क्या है, ट्रिपल जीरो बी एच और डबल जीरो वन बी एच, ये हमारे दोस्त के लोकेशंस भी है, ठीक है। ये आपको सिंपल एक बेसिक सा क्वेश्चन पूछा गया था, कितने इंटरप्ट होते हैं ये भी आपको पता होना जरूरी है। Next question is which reaction can producing the combustible gas from the biomass solid, ठीक है। बायोमास सॉलिड से हम लोग कौन सी कंबस्टिबल गैस प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। Which reaction, कौन सी रिएक्शन प्रोड्यूस करती है, ऐसा क्वेश्चन में पूछा गया। क्वेश्चन को समझने की कोशिश कीजिएगा। काफ़ी जगह जो है क्वेश्चन को यूनिक बनाने के चक्कर में इसका जो फ्रेमिंग है गाइस वो थोड़ा सा हम लोग कह सकते हैं शफल अप हो गया है, उसके कारण क्वेश्चन को समझने के लिए दिक्कत जा सकती है। मैं भी इसको एक्नॉलेज करता हूँ और मैं भी उसको मानता हूँ कि इसको समझने के लिए भी काफ़ी कबार दिक्कत जा सकती है। लेकिन आपको बता दूँ कॉन्टेक्स्ट अगर समझ गए कि हम लोग कौन सा ऐसा रिएक्शन यूज़ करते हैं, कौन सा रिएक्शन प्रोड्यूस करता है हमारा combustible by gas, combustible gas from a biomass solid, वो रहता है हमारे पास में थर्मोकेमिकल रिएक्शन गाइस। बायोलॉजिकल कन्वर्जन नहीं रहेगा, यहाँ पे आपको ध्यान में रखना होगा। इलेक्ट्रोमैकेनिकल एक्सट्रैक्शन तो नहीं होगा और इलेक्ट्रोकेमिकल भी नहीं होगा, लेकिन आप उसमें बायोलॉजिकल कन्वर्जन ऐसे एक से दो एस्पिरेंट से मार्क करके आए, गलत हो गया आंसर उनका। मैं बता रहा हूँ थर्मल केमिकल, थर्मोकेमिकल रिएक्शन ये रिस्पॉन्सिबल रहती है, ठीक है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये था एक हमारा फिर से googly question.
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, reverse current braking is also known as. काफी सिंपल सा क्वेश्चन था और काफी बार हम लोग डिस्कस कर चुके हैं इस एग्जामिनेशन हमारे सेशंस के अंदर रेगुलर। रिवर्स करंट ब्रेकिंग ही मतलब उसको है, कहते हैं हम लोग प्लगिंग, ठीक है, प्लगिंग। अब मुझे बताइए प्लगिंग के टाइम पे हम लोग क्या करते हैं, ठीक है, कौन सी स्टेप हम लोग करते हैं, मुझे डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। छोटे छोटे जो टास्क होते हैं रिसेंटली भी हमें दो से तीन एस्पिरेंट्स ऐसे हमें देखने को मिले, ठीक है। मैं काफ़ी अप्रिशिएट करता हूँ और काफ़ी एक्नोलॉजी करता हूँ कि जितने भी मैंने क्वेश्चन उनको पूछे थे हमारे SSC JE का जो हमारा रिसेंट सेशन था, ठीक है, उसमें उन्होंने सारे क्वेश्चंस के आंसर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताए, ठीक है। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या पूछा गया, dash is employed only when power is generated at a low voltage and the substation is located at the centre of the load. उस केस में हम लोग रेडियल सिस्टम का इस्तेमाल करते हैं। ये हमने ट्रांसमिशन वाले कोर्स में पढ़ा था गाइस। ट्रांसमिशन में हमने ये चीज़ें देखी थी कि जो रेडियल डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है, ठीक है, यहाँ पे जो लो वोल्टेज पे पावर जनरेट होने के कारण, या फिर हम लोग कह सकते हैं जो लोकेशन लोकेशन रहता है हमारा सबस्टेशन का, वो लोकेट किया जाता है सेंटर ऑफ द लोड, ठीक है। तो इसको हम लोग कहते हैं रेडियल सिस्टम। हालांकि इसके कैरेक्टरिस्टिक्स अलग अलग भी है, लेकिन आपको कौन सा स्टेटमेंट जो है एग्जाम किस तरीके से आपको पूछा गया उसकी तरफ मेनली ध्यान देना होता है। Not necessary कि आपने रेडियल सिस्टम के सारे जो कौन हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स है वो आपने रट्टा मार लिया, आपने अच्छी तरीके से पढ़ लिया, ऐसा नहीं होता है गाइस। आपको कॉन्टेक्स्ट भी समझना जरूरी है, क्योंकि इस तरीके से क्वेश्चन आपको एग्जामिनेशन में फ्रेम करके आजकल पूछे जाते हैं, ठीक है। देखते हुए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास में, which of the following is not considered in electromagnetics relay. Electromagnetics relay में हमारा कौन सा कंसिडर नहीं किया जाता इन चार ऑप्शन में। अब देखिए सिंपल है, अगर आप थोड़ा सा भी अगर आपने इसके टॉपिक के बारे में नहीं भी पढ़ के रखा, अब भाई हमारे पास में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स रिले, इंडक्शन कब टाइप ऑफ रिले, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्रिंसिपल पे वर्क करता है, ये स्टेटमेंट करेक्ट हो गया, ये तो ये हमारा कंसिडर हो गया। अट्रैक्शन आर्मेचर टाइप, ठीक है, अट्रैक्शन आर्मेचर भी, भी हमारे पास में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स यूज हो गया, हमारे पास में बैलेंस्ड बीम टाइप में भी हमारे पास में इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म यूज हो गया, लेकिन फेज कंपैरेटर रिले ये हमारा कंसिडर नहीं हो सकता इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स में, ठीक है, मैग्नेटिक वर्ड ये इंपॉर्टेंट था, इसीलिए हम लोग इसको कंसिडर नहीं करेंगे, ठीक है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाता है। इस तरीके से आपको स्मार्टली अप्रोच लगा के क्वेश्चन को मार्क करना रहता है, कोई ऐसा जरूरी नहीं रहता, कुछ कुछ टॉपिक आपको नहीं भी आते हैं, लेकिन अगर आपका फंडामेंटल बाकी टॉपिक्स के बाकी ऑप्शन को लेके आपके फंडामेंटल क्लियर है तो आप डायरेक्टली आंसर मार्क कर सकते हो, क्योंकि उसके अलावा तो कोई आंसर रह नहीं सकता, सिंपल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following working circuit is not related to the thermal power plant. इसमें से कौन सा वर्किंग सर्किट जो है वो रिलेट नहीं करता है थर्मल पावर प्लांट से। देखिए सिंपल है, फीड वाटर और स्टीम सर्किट हमारे किस में रहेगा, थर्मल पावर प्लांट में रहेगा। एयर एंड गैस सर्किट भी रहेगा। कोर, कोल और ऐश हैंडलिंग प्लांट जो रहता है, ऐश हैंडलिंग सर्किट रहता है, वो तो हमारे पास काफ़ी इंटीग्रल पार्ट है हमारे थर्मल पावर स्टेशन का। लेकिन आप बताइएगा क्या हमें थर्मल पावर प्लांट में डैम और रिजर्वायर की जरूरत रहती है क्या? नहीं, ठीक है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी। और ये हमारे पास में रहता है हाइड्रो पावर स्टेशन में, ठीक है, हाइड्रो पावर स्टेशन में हमारा ये कंपोनेंट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, which is correct characteristics of a transducer in order to avoid loading effect, ठीक है। इसमें से कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स सही है ट्रांसड्यूसर की अगर हमें लोडिंग इफेक्ट को अवॉइड करना है। देखिए मेजरली क्या होता है, इसका हाई इनपुट इंपिडेंस होता है ताकि उसका जो वोल्टेज है, ठीक है, वो मेंटेन रहे, ठीक है, और लो आउटपुट इंपिडेंस इसीलिए रहता है कि ताकि मैक्सिमम करंट जो है उसको डिलीवर हो सके, ठीक है। तो ये हमारा बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स रहता है अगर हमारे कंपोनेंट की बात करते हैं तो, इसलिए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा हमारा option D. Next question is the art of determining the per unit cost of production of electrical energy is known as. ये सेम क्वेश्चन मैंने आपको पढ़ाया था और ये कॉन्सेप्ट भी मैंने आपको पढ़ाया था इस कौन से इकोनॉमिक्स ऑफ पावर जनरेशन के सेशन में, और यही से आपको ये क्वेश्चन पूछा गया। उसी को हम लोग कहते हैं economics of power generation. The art of determining per unit cost of production of electrical energy. हर एक यूनिट की कॉस्ट जो रहती है, एक यूनिट अगर हम लोग इलेक्ट्रिसिटी यूज कर रहे हैं उसका कॉस्टिंग किस तरीके से निकलता है, कौन से कौन से फैक्टर उसको अफेक्ट करते हैं, ठीक है, डाइवर्सिटी फैक्टर क्या होता है, ठीक है, हमारे पास में डिमांड फैक्टर क्या होता है, लोड फैक्टर क्या होता है, उसके बढ़ने या घटने पे क्या इफेक्ट होता है, ठीक है, कौन से फैक्टर हमें पता होने चाहिए कि ताकि हम लोग पर यूनिट कॉस्ट को कम कर सके, ज़्यादा कर सके। ये सारी चीज़ें मैंने एक ही सेशन के अंदर इकोनॉमिक्स ऑफ पावर जनरेशन इस सेशन के अंदर कवर करे। इसको डेफिनेटली जाके वॉच आउट कीजिएगा, काफ़ी फायदेमंद रहेगा आपके आने वाले एग्जामिनेशन के लिए। और ये सेम अभी अभी प्रूवन भी हो चुका है, ये सेम आपको क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। हालांकि इसमें काफ़ी डिटेल में ज़्यादा हमने और जाके क्वेश्चंस को डिस्कस किया, लेकिन आपको सिर्फ फंडामेंटल भी स्टार्टिंग में जो मैंने जो आपको बताया था उसी के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया। सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, इसकी सारी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेने से पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट बताना चाहता हूँ गाइस। हमने एक यूपीपीसीएल के लिए, यूपीपीसीएल जेई के लिए सुपर एमसीक्यू कोर्स हमने एक रिलीज करके रखा है। अब आपको मन में ये आएगा कि हम तो सर ये यूपीपीसीएल जेई के एग्जामिनेशन को प्रिपेयर नहीं करें तो हम क्या इसको ज्वाइन करें नहीं करें। मैंने हालांकि इसके लिए स्पेशल आपका कूपन, कूपन कोड जो जे ट्वेंटी है ये आपके लिए एक्सटेंड करके रखा है, अभी भी, अभी भी हमने इसको इनवैलिड नहीं किया, अभी भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आपको हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा Electrical Engineering MCQs का। अब मैं बता देता हूँ, थोड़ी सी बात ध्यान से सुनिएगा गाइस। आजकल के जो जैसे अभी ओएनजीसी का एग्जामिनेशन हो गया, ठीक है, स्पेसिफिकली अगर हमारे महाराष्ट्र स्टेट की बात करते हैं, ठीक है, ओएनजीसी के एग्जामिनेशन हो गए। अब आप देख सकते हो जित-, जितने सारे एस्पिरेंट्स ने मेरी बातें सुनी, प्रीवियसली पेपर को एनालाइज किया, सॉल्व किया हमारे साथ में, ठीक है, जो जो चीज़ें मैंने आपको बताया उनका तो पेपर काफ़ी अच्छा गया और उनका टेलीफोनिक रिव्यू हमें मिल गया ऑलरेडी, ठीक है। लेकिन जो स्टूडेंट्स इसको सिंसियरली फॉलो नहीं कर रहे उनको दिक्कतें जाती है कुछ कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में। जैसे कि मैं आपको टॉपिक बताता हूँ, इस कोर्स के अंदर वीडियो कोर्स रहने वाले हालांकि, ठीक है, एक साल के वैलिडिटी के साथ ये सारे टॉपिक आप देख सकते हो, जैसे इलेक्ट्रिकल फंडामेंटल हो गया, इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट एंड डिवाइसेस हो गया, electrical and electronic instrumentation and measurement है, electrical and electronic engineering materials हो गया, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स है, इलेक्ट्रिकल मशीन्स है, एनवायरमेंटल स्टडीज है, इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कंट्रोल है, network filter and transmission lines है, transmission line distribution of electric power है, एनर्जी कंजर्वेशन है, स्विच गियर एंड प्रोटेक्शन है, ठीक है।
नेक्स्ट है हमारे पास में माइक्रो प्रोसेसर, माइक्रो कंट्रोलर, उसके पेरिफेरल डिवाइसेस है, renewable source of energy, communication network हो गया, utilization of electrical energy, electrical traction हो गया, installation and maintenance and repair of electrical equipment है, इलेक्ट्रिकल डिजाइन हो गया, ड्राइंग एंड एस्टिमेशन हो गया, कंट्रोल सिस्टम हो गया हमारे, और आजकल जो रिसेंटली काफ़ी जो इंपॉर्टेंट है application of computer software in electrical engineering, जिसमें मैटलैब आता है, ऑटो कैड आता है, ठीक है, ई टैप वगैरह भी आता है, ये सारे हमने इंक्लूड करके रखे। एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, और भी हमारे पास में आई रूल्स हो गया, इंडियन इलेक्ट्रिसिटी रूल जो नए आजकल पूछ रहे थे, सीपीडब्ल्यूडी रूल्स हो गया, यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यूज हो गया, बैटरीज, मैथ्स के बेसिक फॉर्मूलेज हो गए, मिसलेनियस टॉपिक जैसे कंप्यूटर आता है और मैनेजमेंट। ऐसे मिलाते हुए हमारे पास अराउंड 28 प्लस टॉपिक्स होते हैं गाइस, ठीक है। ये हमने इस कोर्स के अंदर जो हमने आपको मैंने बताया हमारे एप्लीकेशन के ऊपर अवेलेबल है, सिर्फ आप देख सकते हो थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ में एक साल के लिए आपको इतने सारे टॉपिक आपको पढ़ने को मिल रहे हैं। इसकी अगर वैल्यूएशन किया जाए तो ये थाउजेंड रुपीज़ में भी हम लोग इसको रिलीज़ कर सकते हैं, लेकिन काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के लिए एक अफोर्डेबल एक चीज़ें हो, ठीक है, उनको काफ़ी अफोर्डेबल रेट पर एजुकेशन मिले, ठीक है, एक बैलेंस बना रहा है, इसलिए हमने इस कूपन कोड के साथ इसको सिर्फ थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ में रिलीज़ किया। आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। हालांकि फोर नाइन्टी नाइन उसका इनिशियल प्राइस था, लेकिन इस जेई कूपन कोड को लगाते हो तो आपको सीधे सीधा सीधा ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिलके थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ में कंप्लीट एक साल के लिए इतने सारे टॉपिक्स आपको पढ़ने को मिल सकते हैं। Not necessary हमारे सिर्फ ये टॉपिक नहीं है, अब हम लोग काफ़ी एस्पिरेंट्स के मन में ये भी डाउट आता होगा कि ये सर ये तो सारे आपने यूट्यूब पर पढ़ा के रखे, हाँ ये हमने यूट्यूब पर पढ़ा के रखे, लेकिन अगर आप यूपीपीसीएल के एग्जामिनेशन को टारगेट कर रहे होंगे, दूसरे एग्जामिनेशन को टारगेट कर रहे होंगे, वहां पे जो यूनिक क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, यूनिक क्वेश्चन जो बनते हैं उसके लिए हम लोग टेबल्स और चार्ट को प्रिपेयर करेंगे। जो हमने कोर पढ़ चुके हैं वो तो हमने पढ़ लिया, वो तो सारी दुनिया ने पढ़ चुका है, लेकिन जो यूनिक क्वेश्चंस बनते हैं उसको हम लोग टारगेट कर रहे हैं वन बाय वन, ठीक है। थोड़ा सा हमने इसको एक्सटेंडेड जरूर रखा है, थोड़ा सा टाइम लेके जरूर हम लोग बता रहे हैं, लेकिन हम मैं खुद चाहता हूँ कि आपको हर एक पॉइंट टू पॉइंट जो चीज़ है, ठीक है, अक्टूबर के मिड में हमारा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। कोर्स कंप्लीट हो जाएगा मतलब ये नहीं कि हमारे वीडियोस हमारे निकल जाएंगे उसके बाद देखने पर देख नहीं सकेंगे। आपने जिस दिन से परचेस किया, मान लो अगर आपने फर्स्ट सितंबर को इसको ज्वाइन किया तो फर्स्ट सितंबर 2022 को आपने ज्वाइन किया तो आपका जो वैलिडिटी रहेगा वो रहेगा वो फर्स्ट सितंबर आपका 2023 तक, एक साल तक है। सारे वीडियोस रिवीजन के तौर पर देख सकते हो। और इसके लिए मैंने आपको एक गिफ्ट दे दिया, इसका जो ई बुक है उसको सेपरेटली ना परचेस करके वो भी हमारा इसी टॉपिक के अंदर इंक्लूड हो जाएगा। हालांकि अभी तक इलेक्ट्रिकल फंडामेंटल उसके ऊपर अपलोडेड है, उसका ई बुक भी अपलोडेड, रिसेंटली जो बाकी भी टॉपिक्स है वो भी आपके टाइम टू टाइम पे सारी चीज़ें अपलोड हो जाएगी, उसके चिंता मत कीजिएगा, इस, इसको डेफिनेटली ज्वाइन कीजिएगा हमारे एप्लीकेशन को। डाउनलोड करके डेफिनेटली आपके काम में आएगा एग्जामिनेशन के लिए। अगर आपने इस तरीके से जो सेशंस मैं आपको रिकमेंड करता हूँ, जो जो चीज़ें आपको मैं बताता हूँ, ठीक है, ये थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ ये काफ़ी जो नॉमिनल प्राइसेस के ऊपर हम लोग कोर्सेज लॉन्च करते हैं, ठीक है। ऐसा मत समझिएगा कि कोर्सेज छोटे हैं तो उसके अंदर का कंटेंट भी काफ़ी लिमिटेड रहेगा, डेफिनेटली नहीं, काफ़ी वास्ट टेबल्स और चार्ट जिन जिन एस्पिरेंट्स ने इसको ज्वाइन कर रखेगा उनके उनसे भी आप रिव्यू ले सकते हो, काफ़ी वास्ट टॉपिक्स भी आपको मिल रहे हैं, ठीक है। अगर आप इसको बाकी जगह कंपेयर करने चाहो तो आपको थाउजेंड रुपीज़ में around four thousand five hundred, four thousand, three thousand इस तरीके से आपको टॉपिक मिलेगा। और वहाँ पे भी आपको कॉम्प्रिहेंसिव जो मोस्ट प्रिसाइज टॉपिक्स रहते हैं वो मैंने यहाँ पे प्रोवाइड कराने की कोशिश की है, ठीक है। देखते हैं अभी हमारा फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस, अगर कोई भी डाउट्स आते हैं तो प्लीज़ मुझे कम्युनिकेट करके बताइएगा। ये क्वेश्चन मैंने आपको सेम पढ़ाया था। क्वेश्चन क्या है, which is a correct formula for finding the number of poles in a low voltage line, ठीक है। लो वोल्टेज लाइन के अंदर नंबर ऑफ पोल्स को पता करने का क्या हमारे पास एक बेसिक फॉर्मूला है, आप भी बताइएगा। ये क्वेश्चन कौन सा है ये भी मैं आपको बताता हूँ। ये क्वेश्चन था I guess, ये था हमारा पीजी सेल का क्वेश्चन। पीजी सेल में क्वेश्चन पूछा गया था और ये जो 22 अगस्त के जो 22 अगस्त का जो शिफ्ट हुआ था गाइस, ठीक है, उसमें नॉर्दर्न रीजन का पेपर आप जाके देख लीजिएगा, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था और ये हमने कवर भी किया है एज it is, ठीक है। तो देखिए क्या पूछा गया, number of poles in a low voltage lines में हम लोग किस तरीके से पता करते हैं, वो है हमारे पास length plus span plus one, ठीक है, length divided by length divided by span plus one, ये होता है हमारा फॉर्मूला, ठीक है। इससे हम लोग कैलकुलेट करते हैं number of poles required in a low tension voltage distribution lines, ठीक है। अब मुझे बताइएगा लो टेंशन लाइन का जो वोल्टेज लेवल कितना रहता है, ठीक है, खुद ही क्या आपके लिए मैं टास्क प्रोवाइड कराते जा रहा हूँ, ठीक है। और low voltage tension low voltage that means low tension line का जो वोल्टेज लेवल कितना रहता है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। Next question is which is not a type of energy audit. Simple सा क्वेश्चन है गाइस। अब ये देखिए, ये ऐसे जो क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, हम लोग क्या इसको यूनिक मान सकते हैं, क्यों? यस, ऐसे ही क्वेश्चन हमारे पास जो बनते हैं एग्जामिनेशन में वो हमें काफ़ी कन्फ्यूजन हमें क्रिएट कराते गए इस एग्जामिनेशन में। अब हमें एनर्जी ऑडिट तो पता है कि इसके बेसिक क्या होते हैं, लेकिन इसके टाइप्स कौन से हैं ये हमें नहीं पता होते। तो देखिए इसके जो बेसिक टाइप्स रहते हैं ना वो रहते हैं हमारे पास में तीन, ठीक है। एक तो होता है हमारे पास में वॉक थ्रू ऑडिट, दूसरा आता है हमारे पास में टारगेट और नेक्स्ट है हमारे पास में डिटेल। तो इसलिए short type energy audit is not considered और it is not a type of energy audit. Option A इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से बेसिक क्वेश्चन को हमें अप्रोच करना रहता है गाइस, और एक एक क्वेश्चन को आपको मार्क करके एक एक क्वेश्चन आपको सिलेक्ट कर करके आपको आपका जो स्कोर है वो बढ़ाना रहता है, ठीक है। बढ़ते अभी हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास में, which part of a three phase induction motor is responsible for the production of revolving magnetic field. इसमें से कौन सा जो पोर्शन है वो रिवॉल्विंग मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस करने के लिए काम में आता है। हालांकि रोटर स्लॉट नहीं रहेगा, स्लिप रिंग भी नहीं रहेगा, रोटर भी नहीं रहेगा, स्टेटर इसका करेक्ट आंसर है कि स्टेटर के अंदर भी हमारे पास में जो वाइंडिंग्स रहती है, ठीक है, वही रिस्पॉन्सिबल रहते हैं हमारे पास में रिवॉल्विंग मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस करने के लिए। सिंपल सा क्वेश्चन था, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाता है। Next question is which vector group is represented by the following phase diagram of a three phase transformer. काफी सिंपल सा क्वेश्चन था, मैं आपको बता दूं D Y six, delta Y six और Y D, that means star delta Y, star delta five, वो भी हमारा इस वेक्टर ग्रुप पे नहीं हो सकता था क्योंकि हमारे पास में जो मेंशन है वेक्टर ग्रुप ये स्टार स्टार में, ठीक है, Y Y vector group mention है। अब इसमें वाई वाई सिक्स होगा या वाई वाई जीरो होगा, आप देखिए वाई वाई सिक्स होगा इस केस में, क्योंकि हमारे पास जो फेज शिफ्टेड है one eighty degree, one eighty degree का यहाँ पे हमारे पास में फेज शिफ्टेड है। सिंपल सा क्वेश्चन है, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। इसके लिए मैंने आपको चार्ट मेंशन किया है, कॉमन वेक्टर ग्रुप जो है हम लोग यूज करते हैं हाई वोल्टेज वाइंडिंग और लो वोल्टेज वाइंडिंग में किस तरीके से डिस्प्लेसमेंट आता है। अगर हमारे वाई वाई जीरो है तो इस तरीके से मैं एक हमारा हाई वोल्टेज वाइंडिंग और लो वोल्टेज वाइंडिंग में phase vector group vector group हमारा रिप्रेजेंटेशन रहेगा। डी डी जीरो में क्या रहेगा, डेल्टा डेल्टा जीरो में, डी डी वन में किस तरीके से रिप्रेजेंटेशन रहेगा, ये सारे इंपॉर्टेंट है गाइस, ठीक है। आपको एक एक क्वेश्चन इसी तरीके से एग्जामिनेशन में देखने को मिलते हैं। थोड़ा सा पॉज कीजिएगा और इसको अच्छी तरीके से समझ लीजिएगा, ठीक है। आपको जो पूछा गया था वो था हमारे पास वाई वाई सिक्स, ठीक है, इस तरीके से। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन काफी सिंपल है। Which PLC software is supported ladder logic, STL and structured text type of programming language. हमें सिर्फ पीएलसी सॉफ्टवेयर के बारे में पूछा गया कि ऐसा कौन सा पीएलसी सॉफ्टवेयर है जिन जिसमें ये तीनों भी चीज़ें पॉसिबल हो सकती है, ठीक है। तो वो है हमारे पास डब्ल्यू पी एल सॉफ्ट, ठीक है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। ये जो हमारा बेसिक कोर्स है गाइस, उसके अंदर हमने जो डिफरेंट डिफरेंट पीएलसी सॉफ्टवेयर रहते हैं उसके बारे में इन्फॉर्मेशन आपको भी दी थी, ठीक है। सेम क्वेश्चन पूछा गया, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is which is use to protect branch circuit from overhead and short circuit, ठीक है। इसमें से कौन सा हमारा जो कंपोनेंट है, distribution board, panel board, service board या फिर मेन स्विच बोर्ड, हम लोग ओवरलोड और शॉर्ट सर्किट से बचाने के लिए काम में आता है। वो काफ़ी सिंपल है इस पैनल बोर्ड, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। जितना आप लोग कॉम्प्लिकेटेड सोच सकते थे उससे ही उससे आपका जो कन्फ्यूजन है इसमें और बढ़ सकता है। क्या डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड हो सकता है, सर्विस बोर्ड हो सकता है, फिर मेन स्विच बोर्ड है। काफ़ी सिंपल है, इसको हम लोग कहते हैं पैनल बोर्ड और यही से हम लोग ऑपरेट करते हैं और यही हमें शॉर्ट सर्किट और ओवरलोड से बचाता है, ठीक है। सारे सर्किट इसी के अंदर ऑपरेट हो सकती है हमारे पास, ठीक है। देखते हैं हमारा next question, dash is a process of operating machines and other industrial equipment. अब देखिए पढ़ने के लिए काफ़ी बड़ा हमें क्वेश्चन लग रहा होगा, लेकिन आंसर काफ़ी सिंपल है। देखिए मैं बता देता हूँ, एक ऐसी प्रोसेस है जिससे हमारे पास में मशीन्स को हम लोग ऑपरेट करते हैं और बाकी इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट को ऑपरेट करते हैं with the help of digital logical programming and reducing human intervention in the decision making and manual command process with the help of a mechanized equipment. उसी को हम लोग कहते हैं इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन। ऑटोमेशन का ही मतलब क्या होता है कि हमें एक विदाउट ह्यूमन इंटरवेंशन, ठीक है, हमें डिसीजन मेकिंग करते आनी चाहिए, लॉजिकल प्रोग्रामिंग होनी चाहिए और हमारे पास में स्विचेस का ऑपरेशन भी होना चाहिए। हमारे पास जो कंपोनेंट है या फिर हमारे जो अपरेटस हम लोग रखा के रखे इंडस्ट्रीज में, उसको ऑटोमेटिकली ऑपरेट हो सके, और वही है हमारे पास इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन, ठीक है। इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं होगा, इंडस्ट्रियल टेक्नोलॉजी ग्रोथ भी नहीं होगा, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन। ऐसे कंफ्यूजन से क्वेश्चन आपको ऑप्शन हमें देखने को मिल सकते हैं। सिंपल सा आंसर था option B. Next question is with reference to the HVDC system. अब हाई वोल्टेज डीसी सिस्टम से रिलेटेड इसमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, ऐसा क्वेश्चन में पूछा गया। सिंपल है guys, circuit breaking is easy in a case of a DC circuit breaker in a DC system, therefore the cost of DC circuit is low. काफ़ी सिंपल, और यही तो सबसे बड़ा हमारा ड्रॉबैक है कि हमारा सर्किट ब्रेकर जो एचवीडीसी सिस्टम से यूज़ होता है वो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली रहता है और वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड रहता है गाइस, क्योंकि जनरली जो हमारे पास में एसी को हमें इंटरप्ट करने के लिए काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट वेज भी रहते हैं, लेकिन DC high voltage DC circuit breakers काफ़ी कॉस्टलियर रहते हैं और उसी के कारण उसका जो ब्रेकिंग है वो that means interruption वो भी काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड रहता है, ठीक है। इसलिए काफ़ी ज़्यादा अगर हाई वोल्टेज भी हम लोग डीसी में ट्रांसमिट करने की कोशिश किए तो उसके भी एक अलग ड्रॉबैक्स रहते हैं, इसलिए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा हमारे पास ऑप्शन डी। यहाँ पे cost of DC circuit is low बोला गया तो काफ़ी ये गलत हो जाएगा, यहाँ पे हाई चाहिए था और यहाँ पे कॉम्प्लिकेटेड चाहिए था।
नेक्स्ट क्वेश्चन is simple सा क्वेश्चन था। अब मैं आपको बता दूं, जैसे मैंने आपको बताया था कि क्या क्या चीज़ें करना है, सेम क्वेश्चन आपको पूछा गया, मैं आपको बता दूँ कैसे। Stall torque represent the point on the characteristics torque and the speed graph of a DC motor at which the torque is a dash. देखिए स्टॉल टॉर्क को हम लोग क्या कहते हैं, स्टॉल टॉर्क को हम लोग क्या कहते हैं, ऐसा टॉर्क जो मैक्सिमम है, ठीक है, कैरेक्टर अगर हम लोग कैरेक्टरिस्टिक्स देखें, लेकिन डीसी मोटर जो है उस केस में जो उस केस में हमारा शाफ्ट रहता है वो रोटेटिंग भी नहीं रहता है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। इसीलिए मैं आपको बताता हूँ, अगर आप कोई भी मोटर की कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ते हो तो अच्छी तरीके से समझ के पढ़िएगा। इस पॉइंट पे हमारा जो टॉर्क है वो मैक्सिमम, लेकिन इसका रोटेशनल स्पीड कितना है, जीरो है गाइस, ठीक है, ये देख सकते हो, सिंपल है, ठीक है, यही पॉइंट रहता है हमारे पास स्टॉल टॉर्क। अब मुझे बताइए क्या क्वेश्चन कॉम्प्लिकेट था इस कैरेक्टरिस्टिक्स को देखते हुए? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, सिर्फ आपको स्टेटमेंट के माध्यम से उन्होंने क्वेश्चन बना लिया उनके मन से और आपको एक क्वेश्चन पूछा गया, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is identify the following electrician tool name. यहाँ पे इलेक्ट्रिशियन टूल नेम यहाँ पे उन्होंने मेंशन करके रखा था, इसका हाई डेफिनेशन हाई रेजोल्यूशन वाला जो इमेज है हमने यहाँ पे आपके सामने प्रेजेंट है, सो that आप इसको समझ सको अच्छी तरीके से। ये कौन सा इलेक्ट्रिशियन टूल है, इसको क्या हम लोग सेफ्टी नाइफ कहेंगे, केबल कटर कहेंगे, स्पैनर या फिर हैक्सॉ, इसको हम लोग कहते हैं स्पैनर। देखिए स्पैनर जनरली जो है वो फिक्स्ड टाइप के रहता है, ठीक है, हमारे पास में अलग अलग नंबर्स रहते हैं, ठीक है, इस तरीके से हमारे पास जो स्पैनर देखने को मिलता है, ठीक है, या फिर हमारे पास सर्कुलर भी स्पैनर्स रहते हैं, रिंग स्पैनर जिसको हम लोग कहते हैं, लेकिन ये होता है हमारे पास में एडजस्टेबल स्पैनर, ठीक है, ये हमारा ऑप्शन करेक्ट आंसर इसका सी स्पैनर है, ठीक है, आप इसको देख सकते हो, ये एडजस्टेबल होता है, ठीक है, depending upon our torque size. Next question is which system of induction type of energy meter consist of a two electromagnet. Simple है गाइस, ऐसे induction, induction type of energy meter का कौन सा सिस्टम है जहाँ पे हमारे पास में टू इलेक्ट्रोमैग्नेट रहते हैं। देखिए क्वेश्चन को समझिएगा कि क्वेश्चन कैसे पूछा गया, ठीक है, देख सकते हो यहाँ पे ड्राइविंग सिस्टम है, मूविंग सिस्टम है, ब्रेकिंग सिस्टम है, रजिस्टरिंग सिस्टम है, तो वो हो जाएगा हमारे पास में ड्राइविंग सिस्टम। ये जो दो इलेक्ट्रोमैग्नेट है, ठीक है, ये होता है शंट मैग्नेट और ये सीरीज मैग्नेट, ये पार्ट है हमारे पास में ड्राइविंग सिस्टम का। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट स्लाइड में आपके लिए मैंने एक, एक छोटा सा टेबल मैंने मेंशन करके रखा है जहाँ पे आपको driving system, moving system, registering system और ब्रेकिंग सिस्टम में क्या क्या चीज़ें होती है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, अच्छी तरीके से पढ़ना है। ये सारी चीज़ें मैं आपके लिए प्रेजेंट कर रहा था गाइस, बिल्कुल भी इसको स्किप नहीं कर रहा, यही से क्वेश्चन एग्जामिनेशन में बनते हैं, ठीक है, आगे आने वाले एग्जामिनेशन के लिए डेफिनेटली काम में आएगा। ओके, बढ़ते हैं अभी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास में, which component reduces ripple from the rectifier DC output that is fed to a traction motor. Simple है, हम लोगों को रिपल्स है, ठीक है, ये पल्सेटिंग डीसी है, इसको रिपल फ्री हमें करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, जनरली कैपेसिटर का यूज़ करते हैं, ठीक है, या फिर हम लोग चोक का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या बोला गया, डीसी आउटपुट को जो रिपल फ्री करने के लिए, ठीक है, जो डीसी ट्रैक्शन मोटर को फीड किया जाता है उसके लिए हम लोग चोक का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। A R N O converter, on load tap changer और प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट इसके ऑप्शन नहीं रह सकते, ठीक है, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था। ये जो Question paper था गाइस, हम लोग कह सकते हैं जो 80 क्वेश्चन पूछे गए थे, ये आपके फंडामेंटल लॉजिक को चेक करने के लिए ही क्वेश्चन उन्होंने फ्रेम किए थे, ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन था concentrated solar thermal system has a property of. देखिए कॉन्सेंट्रेटेड सोलर थर्मल सिस्टम में क्या रहता है, ये रहता है यूटिलाइजेशन करते हैं हम लोग heat energy of a solar, ठीक है। It utilizes, it utilizes the heat energy of the solar, light energy का यूटिलाइजेशन नहीं रहता है क्योंकि कॉन्सेंट्रेटेड सोलर थर्मल सिस्टम रहता है, ठीक है। इस तरीके से हमारे पास में कर्व्ड मिरर से हम लोग कॉन्सेंट्रेटेड, कॉन्सेंट्रेटेड, हम लोग बेसिकली क्या करते हैं, यूटिलाइज करते हैं जो हीट एनर्जी है सोलर की, ठीक है। कॉन्सेंट्रेट, कॉन्सेंट्रेट करते हैं एक जगह पे हमारे पास में हीट, ठीक है, और उसको हम लोग हीट पाइप के थ्रू, इस पाइप के थ्रू हम लोग वाटर को हीट करने के लिए फिर डिफरेंट डिफरेंट अब इसके एप्लीकेशन रह सकते हैं, हम लोग इससे डिटेल में नहीं जाते, ये हम लोग इसका एप्लीकेशन यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोला है, कॉन्सेंट्रेटेड सोलर थर्मल सिस्टम के अंदर हम लोग जो हीट एनर्जी रहते हैं सोलर का उसको यूटिलाइज करते हैं, ना कि लाइट एनर्जी। गलत आंसर हो जाएगा। Heat energy of solar to produce direct current, light energy of a solar to produce direct current, ये भी इसके आंसर गलत हो जाते हैं एस्पिरेंट्स ने। हालांकि इसका आंसर जो है heat energy of a solar to produce direct current mark किया होगा, ठीक है, मोस्ट प्रोबेबल चांसेस है, लेकिन इसका काफ़ी सिंपल सा आंसर था जो कि हमारे पास में ऑप्शन बी। ये जो प्लेट कलेक्टर्स रहते हैं, ठीक है, जो हमारे पास में different different type of solar concentrated solar thermal collector systems रहते हैं, उसको भी हम लोग एक आध बार सेशन में पढ़ लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which among the statement is given is a wrong related to the modulation in a communication system, ठीक है। इसमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो रॉन्ग है related to the modulation in a communication system, वो है mixing up of a two signal with a main signal, ये स्टेटमेंट हमारा रॉन्ग है। मॉड्यूलेशन जो होता है हमारे पास में कम्युनिकेशन सिस्टम, यहाँ पे क्या मिक्सिंग अप होता है अदर सिग्नल का विद मेन सिग्नल, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। मॉड्यूलेटेड है मतलब ही उसका एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी के लिए वो सेट किया गया है, ठीक है, उसमें मिक्सिंग हो, मिक्सिंग अप होने की कोई ज़रूरत, कोई इसमें कंसर्न नहीं है। Next question is dash is the type of renewable power plant that is environmental friendly, easy to be operated and a low operational cost. इसमें हमारे पास में दो ऑप्शन रह सकते हैं गाइस, ठीक है। यहाँ पे काफ़ी सारे एस्पिरेंट में ये जो आंसर मार्क करके है वो है टाइडल पावर प्लांट, ठीक है। टाइडल पावर प्लांट भी मार्क करके आ गया और काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स ने माइक्रो हाइड्रो पावर प्लांट भी मार्क करके आया, लेकिन इसका करेक्ट आंसर है माइक्रो हाइड्रो पावर प्लांट, ठीक है। देखिए ये सोलर थर्मल पावर प्लांट इसका आंसर नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पे लो ऑपरेशनल कॉस्ट बोलेगी और लो ऑपरेशनल कॉस्ट किसकी रहती है, हाइड्रो पावर प्लांट्स की, ठीक है। इसलिए हम लोग टाइडल का एक स्पेसिफिक कंडीशन होने के कारण हम लोग इसको यहाँ पे मार्क नहीं कर सकते, ठीक है। हालांकि सेम क्वेश्चन जो है यूपीपीसीएल ने क्वेश्चन पूछा गया था, उससे जो कॉन्टेक्स्ट था वो डिफरेंट था, इसलिए इसका करेक्ट आंसर था वहाँ पे टाइडल पावर प्लांट, ठीक है। तो एक बार अगर आप उसको क्रॉस चेक करना चाहते हैं तो उसको क्रॉस चेक करा लीजिएगा, अगर आपको डाउट होगा तो प्लीज़ मुझसे कम्युनिकेट कीजिए, डेफिनेटली हम लोग इसको रिजॉल्व करा लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, अब ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, फायर एपरेटस से रिलेटेड है। क्वेश्चन में क्या पूछा गया, which type of arc arc flash personal protective equipment is correct if arc flash energy level is 25 calorie per centimetre square. यहाँ पे सीधा सीधा बोला गया 25 कैलोरी सेंटीमीटर स्क्वायर है हमारा, ठीक है, आर्क flash energy level. तो हम लोग इसमें से कौन सा प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे उस केस में हमारे पास में two levels, two layers of fire resistance coating plus cotton underwear ये हमें लगानी पड़ेंगी, ठीक है, ये हमें यूज़ करनी पड़ेगी। यहाँ पे हमारे पास में डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी है इस मेंशन करके रखे, जिसके एनर्जी लेवल मैंने मेंशन करके रखे करके रखा है। इस टेबल को आप अच्छी तरीके से पढ़ के जाइएगा, आपके आने वाले एग्जामिनेशन के लिए डेफिनेटली काम में आएगा, ठीक है। 25 कैलोरी पर सेंटीमीटर स्क्वायर के लिए हमें two layers of fire resistance clothing plus cotton underwear की हमें रिक्वायरमेंट रहेगी। ये होता है हमारे पास PPE equipment, personal protective equipment, ये इसका फुल फॉर्म होता है, इस ध्यान में रखिएगा। इसके लिए आपको स्पेशल एक चार्ट भी मैंने मेंशन करके रखा है, पीपीई कैटेगरी 1 2 3 4, ये चार कैटेगरीज आपको ध्यान में रहती है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके लिए हम लोग कौन से कौन से क्लोथिंग का इस्तेमाल करते हैं ये भी आपको ध्यान में रखना होगा। Next question is what is the Thevenin's equivalent. काफी सिंपल सा क्वेश्चन था guys. What is the Thevenin's equivalent resistance across the 20 ohms. अब देखिए इस 20 ओम्स के रेजिस्टेंस के अक्रॉस बोला गया है, ना कि हमें इसको कंसिडर करना है, ठीक है। इसके 20 ओम्स के अक्रॉस का रेजिस्टेंस का थेवेनिन्स इक्विवेलेंट क्या होगा। आप देखिए थेवेनिन्स इक्विवेलेंट हमें पता करना तो हम लोग क्या करते हैं, वोल्टेज सोर्स को जो है हम लोग शॉर्ट सर्किट करते हैं और करंट सोर्स को हम लोग क्या करते हैं, ओपन सर्किट करते हैं, ठीक है। इसको हमने शॉर्ट सर्किट कर दिया था, 5 ओम्स और 10 ओम्स का जो है ये हमारा पैरेलल में आ जाएगा। तो हम लोग क्या करेंगे, 5 into ten upon five plus ten which is fifty, ये आ जाएगा हमारे पास में इसका इक्विवेलेंट फिफ्टी अपॉन फिफ्टीन, ठीक है। अब देखिए ये हमारे पास में एक रेजिस्टेंस यहाँ पे आ जाएगा कंप्लीट, ये हमारे दोनों भी एलिमिनेट हो जाएगा। तो ये 10 प्लस ये हमारा फिफ्टी बाई फिफ्टीन हमारा सीरीज में आ जाएगा। हम लोग इसको एडअप करते हैं, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, fifty plus fifty multiplied by ten which is one fifty divide by fifteen, ठीक है। इसी का ही हमें सोल्यूशन निकालना था, ठीक है। 200 डिवाइड बाय 15, ठीक है, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी है, फोर्टी आ जाएगा और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, ठीक है, फोर्टी बाय थ्री ये इसके अक्रॉस में आ जाएगा, ये ओपन होने के बाद इसके अक्रॉस में आ जाएगा हमारा फोर्टी बाय थ्री ओम्स का हमारा एक रेजिस्टेंस, जिसको हम लोग आर टी एच कहेंगे, थेवेनिन्स रेजिस्टेंस। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। काफी सिंपल सा क्वेश्चन था। Next question is the EMF equation of a DC generator is EG is equals to five P Z N upon sixty A. मैंने आपको काफी बार पढ़ा चुका हूँ, हर एक सेशन में नियरली मैं आपको पढ़ाते ही रहता हूँ ये क्वेश्चन, ठीक है। अब देखिए मैं आपको हर हमेशा बताता हूँ इस तरीके से एन क्या होता है, जेड क्या होता है, पी क्या होता है। यहाँ पे ये उन्होंने यही पूछ लिया what is a. ए क्या होता है, नंबर ऑफ पैरेलल पाथ, ठीक है, number of parallel path within the armature, ठीक है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। सिंपल सा क्वेश्चन था। Next question is the main advantages of electrical drive is that dash can be easily optimise, ठीक है। सबसे मेजर इलेक्ट्रिकल ड्राइव का हमारा एडवांटेज क्या है कि हम लोग उसका जो मोशन कंट्रोल है उसको इजीली ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। हीट कंट्रोल भी नहीं होगा, करंट कंट्रोल भी और कॉस्ट कंट्रोल भी नहीं होगा, ठीक है। उसकी मोशन that means उसका स्पीड टॉर्क जो इंक्लूड होता है मोशन कंट्रोल के अंदर, उसको हम लोग इजीली ऑप्टिमाइज कर सकते हैं इलेक्ट्रिकल ड्राइव के अंदर। ये बेसिकली उसका यूज़ करने का फ़ायदा रहता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which among the following is the dynamic characteristics of instrument. इसमें से कौन सी डायनामिक कैरेक्टरिस्टिक्स है? अब स्टूडेंट्स को इसमें भी कंफ्यूजन था डायनामिक और स्टैटिक। देखिए गाइस, स्टैटिक में क्या होता है, ठीक है, स्टैटिक कैरेक्टरिस्टिक्स में हमारे ऑप्शन ड्रिफ्ट आती है, लिनियरिटी आती है, रेजोल्यूशन, ठीक है। जनरली डायनामिक कैरेक्टरिस्टिक्स में जो रिस्पॉन्स हमारा चेंज होता है वो इनपुट और आउटपुट के द्वारा जो चेंज होता है, ठीक है, इसके बीच में वो आता है हमारे पास में डायनामिक में, तो वो हमारे पास फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स के अंदर इंक्लूड होता है, ठीक है। तो जो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स ये हमारी कैरेक्टरिस्टिक्स रहेगी वो रहेगी हमारी dynamic characteristics of a instrument. Option C इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is which device is considered to be the two S C R connected in anti parallel. ऐसा कौन सा डिवाइस है जिसको हम लोग कहेंगे दो एस सी आर को हमने एंटी पैरेलली कनेक्ट करके रखा है, वो है हमारे पास में ट्रायक, ठीक है, ट्रायक। अब मुझे बताओ डायक और ट्रायक में क्या डिफरेंस रहता है? काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन मैंने पूछा। डायक का सिंबल किस तरीके से रहता है और ट्रायक का सिंबल किस तरीके से रहता है, काफ़ी बार पढ़ा चुका हूँ। क्वेश्चन नंबर 61 मार्क करके मुझे कमेंट बॉक्स में इसका सॉल्यूशन बताइएगा। Next question is which of the following argument is not true with reference to the wind energy conservation conversion system, ठीक है, नॉट कंजर्वेशन कन्वर्जन सिस्टम। इसमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है करेक्ट नहीं है अगर हम लोग विंड एनर्जी कन्वर्जन सिस्टम से रिलेट करें। ध्यान में रखिएगा ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Wind energy conversion system does not need to have a storage devices, ठीक है, ये स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। Wind energy conversion system does not need a storage devices, क्योंकि ये देखिए काफ़ी इररिलेवेंट और हम लोग अनप्रडिक्टेबल कह सकते हैं विंड एनर्जी को, ठीक है, और यही स्टेटमेंट हमारा इनकरेक्ट हो जाएगा, ठीक है। No fuel and its transport out is required, ये स्टेटमेंट करेक्ट है। Wind energy is fluctuating in nature, यही तो रीजन है इसका। प्रोड्यूसेस एम्पल नॉइसेज, हाँ ये भी इसका रीजन, ये, ये भी हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स है उसका। Option D will be correct answer in this case. देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है 63। In a three phase alternator, three phase alternator के अंदर एक कंप्लीट रिवॉल्यूशन में, ठीक है, ठीक है, in if a one complete revolution produces two complete positive and negative pulses, ठीक है, एक कंप्लीट रिवॉल्यूशन में, ठीक है, मान लो यहाँ से कंप्लीट रिवॉल्यूशन हो रहा है, ठीक है, तो इसमें दो पॉजिटिव और नेगेटिव पल्सेस क्रिएट हो रहे होंगे, तो हमारे पास नंबर ऑफ पोल्स कितने होंगे, 4। आप इस स्कीमेटिक से देख सकते हो। काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन था गाइस। अगर आपका फंडामेंटल क्लियर है how this number of pulses generated, तो आप इसको काफ़ी विद इन अ सेकंड पढ़ते बराबर ही आंसर आप मार्क कर सकते थे, ठीक है। Next question is which type of excitation is used to measurement of a wavelength, spectrum speed and a polarization. अभी हमें ऐसा कुछ रियलाइजेशन हो रहा है गाइस कि अगर हमने इसका एक डेडिकेटेड अगर बैच चलाई रहती, डेफिनेटली मैं आपको बताता हूँ इस 80 क्वेश्चन में से आप 70 प्लस क्वेश्चन एक्यूरेटली मार्क करके आते 100% गारंटी के साथ, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। इसीलिए आपको मैं बताता हूँ, अगर आप इंटरेस्टेड रहते हो किसी एग्जामिनेशन के लिए, अगर आपको स्पेशलाइज कोचिंग चाहिए हो तो कि प्लीज़ मुझे बताया करिएगा, ठीक है। हम लोग उसके लिए स्पेशली हमारे पास एप्लीकेशन के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज या फिर आपका एक पर्टिकुलर गाइडेंस टाइप पे हम लोग एक सेशंस अरेंज कराया करेंगे, ठीक है, जिससे आपको आपके डेडिकेटेड एग्जामिनेशन को टारगेट करके आपको क्लियर करने के लिए उससे फायदा होगा। ओके, क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। क्वेश्चन में क्या पूछा गया, which type of excitation is use to measurement of a wavelength, spectrum speed and a polarization, उसके हम लोग कहते हैं ऑप्टिक, ठीक है, ऑप्टिक Excitation is used for measurement of a wavelength, spectrum, speed and a polarization. Option A will be the correct answer in this case. Next question is, which type of relay gives an indication of a fault at a very early stage by anticipating the fault and operating the alarm circuit for a protection of transformer? Question में क्या पूछा गया, मैं आपको काफ़ी बार बता चुका हूँ। ऐसा हमारा एक रिले है गाइस ट्रांसफार्मर के अंदर जो एंटिसिपेट करता है। एंटिसिपेट करना मतलब क्या, आगे होने वाली घटना को पहले ही डिटेक्ट कर लेता है, ठीक है, और वो अलार्म सर्किट की तरह काम करता है प्रोटेक्शन के लिए ट्रांसफार्मर के। उसी को हम लोग कहते हैं बुकोज रिले। एक छोटा सा क्वेश्चन आपके लिए, क्या है मुझे बताइए, बुकोज रिले एक गैस ऑपरेटेड रिले है या फिर हमारा ऑयल ऑपरेटेड रिले? ठीक है, छोटा सा इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है, मुझे रीजन के साथ बताइएगा, ठीक है। उसी को हम लोग कहते हैं बुकोज रिले। बुकोज रिले क्या करता है, ये हमारा स्लो डेवलपिंग इंटरटर्न फॉल्ट जो रहते हैं उसको एंटिसिपेट करता है पहले ही, उसकी जो आ, धोखे की जो हम लोग कह सकते हैं आ, कुछ अगर उसमें फॉल्ट होने वाले होंगे तो वो भी हम लोग एंटिसिपेट करते हैं, पहले ही डिटेक्ट कर लेते हैं और वो एज अ अलार्म सर्किट करके भी वर्क करता है ट्रांसफार्मर के प्रोटेक्शन के लिए, ठीक है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is, which parameter of a transmission line is constituted when a two conductors separated by insulating material? काफी सिंपल है गाइस, ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं कैपेसिटेंस, ठीक है। दो कंडक्टर्स दैट मींस दो parallel plate conductors insulated by insulating material, उसको हम लोग कहते हैं डायइलेक्ट्रिक के बीच का। इसका कौन सी प्रॉपर्टी है, कैपेसिटेंस की। उसी दिन मैंने आपको पढ़ाया। ऑप्शन ए ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following quantity और a parameter of a transformer transformer can be found by conducting short circuit test. सिर्फ शॉर्ट सर्किट टेस्ट अगर हम लोग परफॉर्म करते हैं ट्रांसफार्मर के ऊपर तो कौन सी प्रॉपर्टी हम लोग फाइंड आउट करेंगे? सिंपल है, मैंने आपको बताया था कि इक्विवेलेंट रिएक्टेंस हम लोग उससे पता करते हैं, equivalent reactance of a transformer. No load current भी नहीं, मैग्नेटाइजिंग करंट भी नहीं, नो लोड रेजिस्टेंस भी नहीं। Okay, next question is, which instruction represent the transmission data pin for a serial port. Serial port का ये थोड़ा सा यूनिक क्वेश्चन था, इसको आप स्किप भी कर सकते हैं अगर आपको नहीं आता है तो, ठीक है। Which instruction represent the transmission data pin for a serial port in UART mode, ठीक है। UART मोड दैट मींस, देखिए UART का फुल फॉर्म भी आपको, आपको पता होना चाहिए। इसको हम लोग कहते हैं यूनिवर्सल असिंक्रोनस रिसीवर ट्रांसमीटर, ठीक है। तो ये हमारा टी एक्स डी है, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। जो डी बी नाइन कनेक्टर है गाइस, इसमें टी एक्स डी पोर्ट भी, टी एक्स बी पिन भी रहता है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is, exciting current for DC generator is correctly describe by which of the following current, ठीक है। एक्साइटिंग करंट जो है डीसी जनरेटर का, ठीक है, किसके द्वारा डिस्क्राइब किया जाता है? Current carried by field winding. Simple है, फील्ड वाइंडिंग में जो भी करंट रहते हैं, ठीक है, वही तो उसका एक्साइटिंग हमारा करंट रहता है, ठीक है। ये होता है हमारे पास आर्मेचर, देखिए इस तरीके से हमारा होता है हमारे पास में आर्मेचर, ठीक है। इसके बाद जो फील्ड वाइंडिंग रहते हैं, ठीक है, तो यही हमारे पास में जो फील्ड वाइंडिंग में करंट फ्लो होता है वही है हमारे पास एक्साइटिंग करंट, ठीक है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा।
Next question is Thevenin's equivalent circuit resemble. सबसे बेसिक क्वेश्चन लगा हमें इस पेपर का, पूरे पेपर का, थेवेनिन्स इक्विवेलेंट सर्किट किससे रिजेंबल करता है। अगर आपका फंडामेंटल, मैं बता रहा हूँ सिर्फ आपका फंडामेंटल क्लियर है तो इस क्वेश्चन को आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। देखिए थेवेनिन सर्किट में क्या होता है, एक हमारे पास में वोल्टेज सोर्स रहता है जिसको हम लोग कहते हैं वीटीएच, और उसके सीरीज में क्या रहता है आरटीएच रेजिस्टेंस। अब अगर आप इसको रिजेंबल करते हो तो ये क्या किससे रिलेट करता है, हमारे प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स है, ठीक है, जो हमारा प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स है इस तरीके से रिजेंबल करता है, ठीक है। यहाँ पे आरटीएच रहता है और यहाँ रहता है हमारे पास वीटीएच, थेवेनिन्स इक्विवेलेंट सर्किट, ठीक है। उसी तरीके से आपको पता होना चाहिए, ठीक है, जो नॉर्टन थ्योरम है, ठीक है, नॉर्टन थ्योरम किससे रिलेट करता है मुझे बताइएगा। Next question is light is a form of dash radiated from a body and human eye is capable of receiving it. देखिए लाइट जो है ये एक हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी रहता है गाइस, ठीक है, इलेक्ट्रोकेमिकल नहीं रहेगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक नहीं रहेगा और इलेक्ट्रोमैकेनिकल भी नहीं रहेगा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। बिना आप इसको सोचे समझे भी इसका ऑप्शन को एलिमिनेट करके भी इसका आंसर करेक्ट मार्क कर सकते हैं। It is electromagnetic relay, it is not, it is a basic electromagnetic energy not a relay, ठीक है। Sorry for the that mean I totally apologise for the same thing, ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी रहती है हमारी एक लाइट। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखते हुए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, ये हमारे एक हिंदी में मेंशन किया गया था, ठीक है, इसको हमने कन्वर्ट करके यहाँ पे इंग्लिश में कन्वर्ट करा दिया, ठीक है। अगर इसमें भी आपको कुछ चेंजेस नजर आ रहे होंगे, ठीक है, अगर आपने पेपर दिया होगा तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। क्वेश्चन क्या था, what is used as a extension of a screwdriver and which allows a torque to be used on a hexagonal fastening. Hexagonal fastening में हम लोग एज ए एक्सटेंशन करके किसको यूज करते हैं, extension of a screw driver. ये रहता है हमारे गाइस हेक्स की, आपने देखा होगा, ठीक है, जनरली इसको मार्केट में एलन की करके भी बोलते हैं, ये रहती है हमारे पास हेक्स की। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा। स्पैनर नहीं रहेगा, चीजल भी नहीं रहेगा और क्लॉ हैमर भी इसका आंसर नहीं रह सका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which type of DC motor has a two type of field winding. Simple है, उसी दिन हमने पढ़ा था दो तरीके की फील्ड वाइंडिंग कौन सी इसमें रहती है, ठीक है। परमानेंट मैग्नेट में तो नहीं रहेगी, परमानेंट मैग्नेट में एक ही फील्ड वाइंडिंग रहेगा या एक ही फील्ड रहेगा, ठीक है, और वो भी किसके द्वारा प्रोड्यूस किया गया रहेगा, वो परमानेंट मैग्नेट द्वारा। शंट में भी नहीं रहेगा, सीरीज में भी नहीं रहेगा, इसमें एक ही रहता है। कंपाउंड मोटर में रहता है हमारा, उसमें दो फील्ड वाइंडिंग, एक शंट फील्ड रहता है और एक सीरीज फील्ड रहता है। सिंपल सा क्वेश्चन था। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन is, अब ये देखिए ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ। Which of the following is an incorrect example of a material used to produce a bio energy. इसमें से कौन सा इनकरेक्ट एग्जांपल है जो मटेरियल यूज किया जाता है बायो एनर्जी को प्रोड्यूस करने के लिए। अब देखिए म्यूनिसिपल सॉलिड वेस्ट इसका आंसर होता है, पर्पस पर्पस ग्रोन क्रॉप्स और एनिमल मैन्योर, ये भी हमारा इंक्लूड होता है। लेकिन स्वैप ऑफ मटेरियल, ठीक है, स्वैप ऑफ अ मटेरियल मतलब क्या होता है, ठीक है, आपने ऐसा भूसा देखा होगा, ठीक है, ये जो लोहे का अगर आपने लेथ मशीन पे अगर वर्क किया होगा, ठीक है, जो मेटल के ऐसे फाइन पार्टिकल्स रहते हैं, ठीक है, इसी को हम लोग कहते हैं स्वैप ऑफ अ मटेरियल। मतलब मुझे बताइएगा, अगर हमें बायो एनर्जी प्रोड्यूस करने के तो क्या हम उसको जला के इसको प्रोड्यूस कर सकते हैं क्या? नहीं, डेफिनेटली नहीं, ठीक है, इसीलिए इसका करेक्ट आंसर है हमारा option A. By using swap of material we can not produce a bio energy. इसको हम लोग क्या बर्न कर सकते हैं क्या? डेफिनेटली नहीं बर्न कर सकते, ठीक है, for producing the bio energy. मेरी बातों को ध्यान से सुनिएगा, बायो एनर्जी को प्रोड्यूस करने के लिए हम लोग इसको क्या बर्न कर सकते हैं, ठीक है, नहीं, ठीक है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा हमारा ऑप्शन ए, इनकरेक्ट एग्जाम्पल है हमारा material use to produce a bio energy. Next question है, अब देखिए ये भी क्वेश्चन हमने एक ही एलिमिनेशन के सेशन से जो था, ठीक है, उसी में से तीन क्वेश्चन आपको पूछे गए। अब क्या आपको एक सेशन में से तीन क्वेश्चन कभी भी, आ, तीन क्वेश्चन तीन मार्क भी अगर आपको इजीली मिल जाते हैं तो क्या आपका स्कोर बूस्टअप नहीं होता? इसीलिए मैं बताता रहता हूँ गाइस, रिकमेंड भी करता हूँ कि आपको ये सारे जो मैं रिकमेंडेशन देता हूँ टाइम टू टाइम वो आपको देखते रहने चाहिए, या फिर अगर आप नहीं भी देखते तो आप उसको एक बार क्या, क्या कीजिएगा, आप एक नोटबुक के पीछे आपके नोट डाउन करते चलिए कि ये सर ने सेशन जो आपको रिकमेंड किया था उसको वॉच करना है बिफोर गोइंग फॉर एग्जामिनेशन, ठीक है, तब भी आप अगर देखते हो तो काफ़ी फायदेमंद रहता है। क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी बताई गई लैम्प की जो है हमारे पास में 600 कैंडल पावर, सीपी मतलब होता है कैंडल पावर। तो हमें फ्लक्स फाइंड आउट करना है in the hemisphere containing the source of light and the zero above the horizontal, ठीक है। अब देखिए ये सारे जो वैल्यूज है आप इसको देख के घबरा गए होंगे एस्पिरेंट। अब ये काफ़ी सिंपल है और ये क्वेश्चन पेपर में, ये जो हमने क्वेश्चन है ये पेपर में that means ये जो क्वेश्चन पूछा गया था हमने Previous Year का question paper भी लिया था, यूपी ट्रिपल एस सी के जे का भी पेपर हमने उसको डिस्कस किया था, उसमें सेम क्वेश्चन पूछा गया था, सिर्फ वहाँ पे 400 कैंडल पावर था, ठीक है, हमारे पास में 600 कैंडल पावर है, ठीक है। जो फ्लक्स इमिटेड रहते हैं, ठीक है, बाय लाइट सोर्स, तो हम लोग उसको ल्यूमेन में किस तरीके से कन्वर्ट करते हैं, इसकी जो इंटेंसिटी रहती है, ठीक है, मल्टीप्लाई करते हैं उसके सॉलिड एंगल ओमेगा से। इंटेंसिटी कितना है, 600 कैंडल पावर है, सॉलिड एंगल कितना है, देखिए सॉलिड एंगल 4 पाई नहीं रहेगा, यहाँ पे क्या पूछा गया, हेमिस्फीयर है, इसलिए रहेगा हमारा 2 पाई। इसका आंसर क्या था, टू हंड्रेड, ट्वेल्व हंड्रेड पाई, ये इसका आंसर होना चाहिए था यहाँ पे ऑप्शन में, तब आप इसको डेफिनेटली मार्क करके आ सकते हैं, ठीक है। या फिर यहाँ पे अगर आपका ऑप्शन रह सकता था 2400 पाई, वो भी एस्पिरेंट ने मार्क किया रहता अगर उनको नहीं आता आंसर तो, या फिर ये भी। अब यहाँ पे क्या हुआ कि यहाँ जो वैल्यूज़ बताई गई ये इसको पाई से मल्टीप्लाई कर, that means twelve hundred into three point one four से मल्टीप्लाई करके वैल्यू बताएगी। अब मुझे बताइएगा इसको आप इजीली रफली सॉल्व कर सकते थे, इसका करेक्ट आंसर है हमारे पास ऑप्शन ए, ठीक है। अब देखिए ट्वेल्व थ्री ज़ा कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स के करीबन कौन सी वैल्यू है, ऑप्शन है, सिंपल है गाइस, ठीक है। इसी तरीके से स्मार्टली आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many bits of a RISC multi core processor design are offered by ARM. ARM processor मतलब क्या होता है, जनरली एडवांस रिस्क मशीन होता है, ठीक है। और रिस्क का मतलब क्या होता है, देखिए रिस्क और सिस्क आपको पता होना चाहिए। रिस्क मतलब क्या होता है, रिड्यूस इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटर, ठीक है। और सी आई सी के, सी I S C भी आता है, उसका मतलब क्या होता है, complex instruction set computer. ARM का मतलब क्या होता है, एडवांस रिस्क मशीन, ठीक है। तो आर्म प्रोसेसर जो आपको आजकल सुनाई दे रहे होंगे, जो मोबाइल प्रोसेसर आते हैं, ठीक है, आर्म बेस्ड प्रोसेसर रहते हैं, उसके अंदर दो तरीके के स्ट्रक्चर रहता है, एक तो रहता है थर्टी टू बिट और एक सिक्सटी फोर बिट बोथ, ठीक है। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, कंप्यूटर अवेयरनेस में मैंने आपको पढ़ा के रखा है, हालांकि हमारे COACHIFY चैनल के ऊपर, ठीक है, वहाँ से ये क्वेश्चन पूछा गया था। ये क्वेश्चन था इंटरेस्टिंग, ठीक है। अगर आपको नहीं आता था तो इसको आप स्किप भी कर सकते थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में which equipment is used for opening और closing a circuit under normal as well as abnormal faulty condition in a power system. Basic सा क्वेश्चन था, कितने तो भी बार हमने इस, इसको डिस्कस कर चुके हैं। इसको हम लोग कहते हैं सर्किट ब्रेकर। सर्किट ब्रेकर ऐसा एक प्रोटेक्टिव डिवाइस है जिसको हम लोग ओपनिंग या फिर क्लोजिंग के लिए यूज़ करते हैं सर्किट ब्रेकर को अंडर नॉर्मल, ठीक है, नॉर्मल कंडीशन में भी ऑपरेट हो सकता है या फिर फॉल्टी में तो होता ही होता है वो, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। सर्किट ब्रेकर हमारा एक प्रोटेक्टिव डिवाइस है। इस सेशन में मैंने थोड़ा सा फास्टली आपको पढ़ाया, ठीक है, लेकिन ये काफ़ी बेसिक से क्वेश्चन थे गाइस। अगर आप रेगुलरली वॉच कर रहे होंगे हमारे सेशन को तो डेफिनेटली आपने उसके काफ़ी अच्छा स्कोर किया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is incorrect statement about the transformer connected in a parallel to the line. Important question था और इसमें काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स को दिक्कतें भी गई, ठीक है। इनकरेक्ट स्टेटमेंट बोला गया about transformer connected in a parallel line, तो इसका करेक्ट इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा हमारा option D, cost of spare will be improve when a extra unit connected according to the load demand. देखिए यहाँ पे इंप्रूव नहीं इंक्रीज होना चाहिए था बेसिकली। यहाँ पे क्या हमारी कॉस्ट ऑफ, कॉस्ट ऑफ जो स्पेयर की कॉस्ट है वो क्या इंक्रीज होगी जगह अगर हम लोग एक्स्ट्रा यूनिट कनेक्ट करते हैं, ठीक है, according to the load demand, नहीं, डेफिनेटली नहीं होगा इस, ठीक है, क्योंकि हम उसी के लिए पैरेलल ऑपरेशन हम लोग करते हैं ट्रांसफार्मर्स का। पावर सप्लाई हम लोग मेंटेन कर सकते हैं अगर एक यूनिट फेल हो जाता है तो ऑपरेटिंग एफिशिएंसी हम लोग हमारी बड़ी, बढ़ा सकते हैं हम लोग। Additional unit can be install if the load demand increase, अगर हमारा लोड डिमांड बढ़ता है तो हम लोग एडिशनल लोड एडिशनल ट्रांसफार्मर भी हम लोग एडिशनल यूनिट भी हम लोग उसमें इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन हमारी कॉस्ट ऑफ स्पेयर ये इंक्रीज होगी क्या, नहीं गाइस, ठीक है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा हमारा ऑप्शन डी। यहाँ पे इंप्रूव नहीं इंक्रीज चाहिए था। जो मिस्टेक्स थी गाइस वो मैंने जानबूझ के ऐसे रखे, मैंने करेक्ट करके नहीं बताया ताकि आप समझ सको कि कहाँ कहाँ गलतियाँ हो सकती है करके। Next question is which of a fractional motor, which type of fractional motor offers a precise control of angular positioning, acceleration and velocity. हमने ये भी डिस्कस कर चुका है, मैंने आपको लास्ट टाइम में बताया था कि प्रिसाइज कंट्रोल करना है, ठीक है। आपका जो रोटर का रिवॉल्यूशन होता है, ठीक है, जो आपका शाफ्ट रहता है, एक मान लो एक मोटर है आपकी, ठीक है, उसका जो शाफ्ट रोटेट होता है एक बार रोटेट होता है, लेकिन जब तक उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया खत्म नहीं होता तब तक वो रोटेट होता रहता है। लेकिन अगर हमें एक सर्टन डिग्री तक ही कंट्रोल करना होगा, ठीक है, तो उसके लिए हम लोग स्टेपर मोटर यूज़ करते गए, ठीक है। ये होता है कि हमारे पास में इंडस्ट्रियल स्टेपर मोटर, और अगर आपने कुछ आपके कॉलेजेस में प्रोजेक्ट वगैरह भी कंस्ट्रक्ट किए होंगे तो ये माइक्रो सर्वो मोटर्स भी हमें देखने को मिलते हैं। प्रिसाइज कंट्रोल होता है, स्टेप बाय स्टेप हमें कंट्रोल करने को मिलता है, ठीक है। अगर आपको शाफ्ट वाइज कंट्रोल करना है तो एंगल टू एंगल आप इसको भी कंट्रोल कर सकते हैं। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। And now moving on to the last question of our session which is very easy and which is again हमने काफ़ी बार डिस्कस कर चुके हैं। सिंक्रोनस मोटर के अंदर इन्वर्टेड वी ग्राफ हमने पढ़ चुके हैं। वो इन्वर्टेड वी ग्राफ किसके दो बीच का ग्राफ रहता है गाइस, पावर फैक्टर और फील्ड करंट। सिंपल है, पावर फैक्टर और फील्ड करंट के बीच का एक ग्राफ रहता है, इसीलिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, ठीक है। आई होप आपको ये 80 क्वेश्चन जो है वो समझ में आएंगे। काफ़ी सारे क्वेश्चन हमने रिपीटेटिव देख चुके हैं ऑलरेडी, हमने काफ़ी बार डिस्कस कर चुके हैं। ये सेशन आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट करके बताइएगा। हमारे आप दोनों भी एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिएगा, हमारे चैनल Electrical Engineering MCQs और COACHIFY को यहाँ पे आप क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हो। जो रिसेंट सेशन है यहाँ पे आप जाके देख सकते हो गाइस। TELEGRAM Channel से कनेक्टेड रहिएगा सो दैट इंपॉर्टेंट अपडेट्स और जो आ, कुछ क्वेरीज रहती है हम लोग वहीं पे आपको रिजॉल्व करा के दे सके, ठीक है। इस सेशन को दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। So thank you for watching this session guys, have a nice day.